यस सर किया पर नहीं आया। ठीक है ठीक है ठीक है, आएगा आएगा आएगा, वेट करो, आएगा। चलो आ जाओ, स्टार्ट करते हैं। तो बर्नौली में हम क्या पढ़ रहे थे भाई? बर्नौली में हमने सबसे पहले देखा कि बर्नौली ने किसी भी दो पॉइंट के बीच का रिलेशन दिया था, प्रेशर, वेलोसिटी और हाइट। क्या था? प्रेशर, वेलोसिटी और हाइट, इसका रिलेशन बर्नौली ने दिया था। आज हम इसका एप्लीकेशन करने वाले हैं। तो ये P1 था, ये रो, ये था P1 plus rho G H one plus half rho V one square बराबर P2 plus rho G H two plus half rho V two square. ये था। हम क्या देखते थे, एक नदी फ्लो कर रहा था, किसी हाइट पे नदी चढ़ रहा था, तो हमने किसी दो पॉइंट को पकड़ के रखा था। किसी दो पॉइंट को मैं देख रहा था कि भाई आखिर इस दो पॉइंट के साथ हो क्या रहा है। इस सेगमेंट के साथ जो पानी फ्लो कर रहा है, जो पानी फ्लो कर रहा होता है, उस फ्लो करने वाले सेगमेंट को, एक सेगमेंट को मैंने पकड़ लिया और मैं देख रहा हूँ कि भाई आखिर इसके साथ क्या हो रहा है इस सेगमेंट के साथ। तो मैंने देखा कि यहाँ का वेलोसिटी v1 है, यहाँ v2 था, यहाँ का प्रेशर P1 है, प्रेशर P2 है, यहाँ का हाइट h1 है, हाइट h2 है, और फिर बर्नौली ने ये इक्वेशन दे दिया था। ठीक है, चलो <clears throat> पहला एप्लीकेशन हम करने जा रहे हैं, इसका स्पीड ऑफ इफ्लक्स हम निकालेंगे ना, speed of efflux, speed of efflux हम निकालने जा रहे हैं। ठीक है, इफ्लक्स का मतलब होता है आउटफ्लो, आउटफ्लो बाहर की ओर जो बह रहा होता है ना, दैट इज, हाँ वंशिका मैं ये बता रहा हूँ कि बर्नौली ने जो इक्वेशन दिया था वो P, V और H के बीच में रिलेशन देता है। बर्नौली का इक्वेशन जो होता है वो किसी भी एक पॉइंट पे P, V और H को एक रिलेशन देता है जो कि कांस्टेंट होता है। बर्नौली का इक्वेशन जो था वो यहाँ का एक सपोज करो ये था कुछ, ठीक है, बर्नौली, बर्नौली ने बोला यहाँ का P, V और H के रूप में उन्होंने एक क्या किया, एक इक्वेशन दिया था। यहाँ का P, V, H का एक रिलेशन आएगा, P, V और H का, प्रेशर, वेलोसिटी और हाइट का एक रिलेशन आएगा। बर्नौली ने कुछ ऐसा इक्वेशन दिया था कि इसका जो भी रिलेशन था वो हमेशा हर जगह कांस्टेंट चलता जाएगा ना, हर जगह कांस्टेंट जाएगा। इसका जो भी ये वाला पार्ट जो भी आया होगा, अगर एक बार जो भी आ गया ना इसका, वो हर जगह वही आएगा। यही बर्नौली ने इक्वेशन दिया था, हर जगह वही आएगा। ठीक है, यहाँ का हाइट अगर h1 है, इस पॉइंट का हाइट अगर h1 है, इस पॉइंट का हाइट अगर h2 है, h2 है, इसका h3 है, ठीक है, यहाँ का, यहाँ का वेलोसिटी v1 है, प्रेशर p1, p1 मान लेता हूँ, यहाँ का वेलोसिटी v2 है, प्रेशर p2 मान लेता हूँ, यहाँ का वेलोसिटी v3 है, प्रेशर p3 मान लेता हूँ, यहाँ का वेलोसिटी v4 है, प्रेशर यहाँ का v4 मान लेता हूँ, यहाँ का हाइट h4 मान लेता हूँ। तो बर्नौली ने, बर्नौली ने हमें बोला कि किसी भी पॉइंट पर का किसी भी एरिया, एक एरिया कंसीडर कर लो, वहां का P V H का एक रिलेशन उसने दिया। ऐसे ऐसे बाकी ऐसे ये रिलेशन अगर एक बार आपने निकाल लिया तो अब ये रिलेशन हमेशा कहीं भी आप जाओगे ना तो ये रिलेशन पूरा तीनों का सम बराबर होगा, ये कांस्टेंट वैल्यू होता है। वेलोसिटी यहाँ का चेंज कर जाएगा, यहाँ का प्रेशर भी चेंज कर जाएगा, यहाँ का हाइट भी चेंज कर जाएगा, लेकिन इसका जो हाइट, ये जो तीनों का जो सम आएगा ना वो हमेशा कांस्टेंट आएगा। यहाँ पे भी इन तीनों का सम कांस्टेंट आएगा, यहाँ भी इन तीनों का सम कांस्टेंट आएगा, यहाँ भी कांस्टेंट आएगा। अगेन इसको आप और एक्सटेंड कर सकते हो, P three plus rho G H three plus half rho V three square. इसको और एक्सटेंड कर सकते हो, P four plus rho G H four plus half rho V four square. ये हमेशा हमेशा ये जो टर्म है ना, यहाँ का प्रेशर, यहाँ का रो जी एच वन और यहाँ का half rho V one square must be equal to यहाँ का प्रेशर, यहाँ का half rho g half rho V square, यहाँ का रो जी एच मस्ट, ये होगा ही, ये डेफिनेटली होगा। यही बर्नौली का इक्वेशन था। हम इसका एप्लीकेशन करने जा रहे हैं। पहला एप्लीकेशन है स्पीड ऑफ इफ्लक्स। इफ्लक्स क्या होता है? आउटफ्लो। इफ्लक्स हम किसको बोलते हैं? आउटफ्लो। बाहर जो निकलता है उसे हम आउटफ्लो, उसे हम इफ्लक्स बोलते हैं, ठीक है। चलो इसको देखते हैं कैसे होगा। सपोज करो कि मैंने कंटेनर ले रखा है, इस कंटेनर में मैंने यहाँ पे खोल कर दिया है, ठीक है, ठीक है, और ये यहाँ तक पानी भरा हुआ है। यहाँ पे मैंने यहाँ का एरिया कुछ होगा, यहाँ का एरिया मैं ए टू मान लेता हूँ, और यहाँ से पानी क्या हो रहा है, नीचे बाहर निकल रहा है ना, ये एग्जिट कर रहा है पानी। पानी यहाँ से जब एग्जिट करेगा तो ये लेवल डाउन होगा क्या, ये वाला लेवल डाउन होता जाएगा। अगर ये लेवल डाउन हो रहा है तो इसका वेलोसिटी मैं we one मान लेता हूँ। यहाँ का एरिया जो होगा ना, ये पूरा एरिया मैं ए वन मान लेता हूँ। यहाँ का एरिया जो होगा ना, ये वाला, इस एरिया को मैं ए वन बोल रहा हूँ, दिस इज ए वन. यहाँ जो प्रेशर अप्लाई हो रहा है, इस प्रेशर को मैं पी वन बोल रहा हूँ। यहाँ का एरिया ए टू, यहाँ का प्रेस वेलोसिटी we to, यहाँ का प्रेशर पी टू, ठीक है। और ये पूरा पानी भरा हुआ है। सिचुएशन समझो, मुझे निकालना क्या है, और and we have to find the velocity, the speed of efflux, speed of efflux. ये we to जो है ना, इसी को हम स्पीड ऑफ, यही हमारा क्या है, this is speed of efflux. जो बाहर निकल रहा होता पानी, उस पानी के स्पीड को हम स्पीड ऑफ इफ्लक्स बोलते हैं, उसको हम इफ्लक्स बोलते हैं। जो बाहर निकलता है उसे हम इफ्लक्स बोलते हैं। तो इफ्लक्स का स्पीड हमें निकालना है। क्लियर, समझ में आया? कंटेनर में पानी भरा हुआ है, ये पानी नीचे निकल रहा है, ठीक है, तो इसका स्पीड निकालना है, स्पीड ऑफ इफ्लक्स। ओके, ठीक है, स्पीड ऑफ इफ्लक्स निकालना है मुझे। क्लियर? इसकी हाइट मान लो कि एच हाइट तक जो था ना, ये पूरा जो है ना, ये जो कंटेनर है, कंटेनर में एच हाइट तक पानी भरा हुआ है, ठीक है, ये एच हाइट, ठीक है भाई। ये सवाल है, मुझे we to निकालना है बस, और कुछ करना नहीं है। तो ये जो एरिया है, ये जो ये एरिया जो है ए वन, और यहाँ का एरिया ए वन है, यहाँ का वेलोसिटी we to है, यहाँ का एरिया ए टू है और यहाँ का वेलोसिटी we to है। क्या मैं इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी ये और इसके बीच में लगा सकता हूँ, इस एरिया के बीच में और इस एरिया के बीच में इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी में अप्लाई कर सकता हूँ। तो applying equation of continuity, applying, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आते हैं, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी एप्लीकेशन में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी। क्या मैं देखूंगा, A one V one must be equal to A two V two, को ए वन we one बराबर A two V two, equation of continuity, कोई डाउट नहीं है ना। कोई भी दो नोजल होता था, एक का एरिया एक का वेलोसिटी और दूसरे का एरिया दूसरे का वेलोसिटी बराबर होना चाहिए, है ना। आराधना बताओ, बराबर होना चाहिए ना?
सोनी, संगीता बताओ, बराबर होगा ना? कोई डाउट है इसमें? इसमें कोई डाउट है? इक्वेशन ऑफ़ कंटिन्यूटी मैं लगा रहा हूँ और कुछ कर नहीं रहा हूँ। ठीक है, मैंने कुछ अलग नहीं किया। चलो गुड। आ जाओ यहाँ से यहाँ से मैं v1 निकालना चाहता हूँ। V1 बताना क्या हो जाएगा? हम्म हम्म। ठीक है ठीक है ठीक है हिमांशु, ठीक है। A two V two by A one ठीक है। And this is your equation one ये इक्वेशन वन है। इसको इक्वेशन में मान के अभी छोड़ दे रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे बर्नौली अप्लाई करना चाहता हूँ। हम, मैं क्या अप्लाई करना चाहता हूँ? बर्नौलीज अप्लाई करना चाहता हूँ। इसी सेम इक्वेशन में बर्नौलीज अप्लाई करना चाहता हूँ, ठीक है। तो बर्नौली अप्लाई करने के लिए आप क्या करते थे? जो दो हाइट होता था, एक बार लिक्विड यहाँ था और दूसरा लिक्विड यहाँ होता था, और मुझे इसका वेलोसिटी, इसका प्रेशर और इसका हाइट, इसका वेलोसिटी, इसका और इसका हाइट पता होता था, और मैं बर्नौली आराम से लगा लेता था, ठीक है ना। तो मैं वही करने जा रहा हूँ। बर्नौली के लिए मुझे एक रेफरेंस की ज़रूरत पड़ेगी भाई। जो हाइट जो मानते थे बर्नौली में, जो हाइट होता था, इसका हाइट किसी रेफरेंस से h1 था और इसका हाइट उसी रेफरेंस से h2 था। याद है, एक h1 पे रहता था एक लेयर और दूसरा लेयर h2 पे होता था। तो मैं एक रेफरेंस ले लेता हूँ। चलो आ जाओ, इसका रेफरेंस मैं यहाँ पे ले लिया, दिस इज द रेफरेंस, ठीक है। इसका हाइयर पॉइंट जो है, इसका जो अपर पॉइंट है, जो टॉप पॉइंट है, टॉप एरिया का मैं मान लेता हूँ कि ये h1 पे है, टॉप एरिया में मान लेता हूँ ये h1 पे है, जो बॉटम है, बॉटम में मान लेता हूँ ये h2 पे है, ठीक है, h2 पे है। क्या कोई जबरदस्ती है क्या कि मैं रेफरेंस यहाँ पे ही ले रहा हूँ? कोई जबरदस्ती है कि मैं रेफरेंस को यहाँ ले रहा हूँ? नहीं, आपका कहीं और लेने का मन है आप वहाँ भी ले सकते हो, आंसर सेम आएगा। ये मैथमेटिक्स तो जान ही रहे हो आप, ब्यूटी ऑफ मैथमेटिक्स। ये आप यहाँ ले लो, आप यहाँ ले लो, आप यहाँ ले लो, आप यहाँ ले लो, जहाँ आपकी इच्छा है आप वहाँ ले लो, आंसर सेम आएगा, आंसर में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, ठीक है। तो कोई डाउट मत रखना इसमें भी, आंसर सेम आएगा। मैंने ये ले लिया। इसका और भी तरीका, आसान तरीका भी है, इसको आप और भी आसान तरीके से कर सकते हो, बट फिलहाल चलो थोड़ा सा लॉन्ग, थोड़ा बड़ा करके ही चलते हैं ताकि सबको समझ में आ जाए। इस कंटेनर का जो टॉप सरफेस है ये ओपन टू एटमॉस्फेयर है, दिख रहा है क्या सबको? कंटेनर जो है वो कंटेनर का टॉप सरफेस है वो ओपन टू एटमॉस्फेयर है। अगर वो ओपन टू एटमॉस्फेयर है तो इस P1 का वैल्यू कितना हो जाएगा भाई, बताओ? सभी बताएँगे ना P1 का वैल्यू। वो जो टॉप सरफेस है वो ओपन टू एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर को पूरी तरह से खुला है। ये डिले हो रहा है क्या? नेटवर्क जाने में डिले हो रहा है क्या? कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है? ओके, तो इतना टाइम क्यों लग रहा है भाई? इतना टाइम क्यों लग रहा है? <clears throat> भाई इतना टाइम क्यों लग रहा है ये आपको टाइप करने में? मैं पूछ रहा हूँ कि वो उसका top surface open to atmosphere है, फिर भी आप इतना टाइम लगा रहे हो। हम्म हम्म राइट आराधना, बट इतना देर क्यों लगा रहे हो आप लोग भाई? कॉन्फिडेंट रहो ना। हम्म हम्म कोमल कॉन्फिडेंट रहो ना भाई, इसमें कॉन्फिडेंट रहो। मैं खुद बोल रहा हूँ कि इसका जो ओपन सरफेस है, जो टॉप सरफेस है, वो ओपन टू एटमॉस्फेयर है, फिर भी कोई जवाब नहीं आ रहा है। ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, हंड्रेड परसेंट एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, डाउट क्यों है इसमें? ठीक है, अगर इस नोजल की आप बात कर रहे हो, जो नीचे जो टैप लगा हुआ है, इस नोजल के पास क्या है, ये नोजल भी क्या है, पूरी तरह से एटमॉस्फेयर को ओपन है। ये नोजल जो है ये एटमॉस्फेयर को ओपन है ना, तो यहाँ पे भी लगने वाला प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, राइट जूही, ये भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। ठीक है, चलो अब बर्नौली अप्लाई करते हैं ना, आ जाओ बर्नौली अप्लाई करते हैं। हो गया, बस यही आंसर आ गया, अप्लाइंग बर्नौलीज, अप्लाइंग बर्नौलीज, बस वहीं तक था बर्नौलीज थ्योरम। सारे एप्लीकेशंस में आपको यही करना है ना, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी और बर्नौली दोनों को यूज करना रहता है। चलो तो बर्नौली क्या है भाई, P one plus rho G H one plus half rho V one square rho G H two. नहीं होगा, कैसे नहीं होगा भाई, होगा ना, नहीं कैसे होगा सर, रो जी एच नहीं होगा फॉर पी टू। संगीता आप कंफ्यूज कर रहे हो संगीता, नहीं आप, आप जो ये आपने रटा हुआ है, ये आप, आप रट लियो इसको। अच्छा पूछ रहे हो क्या? नहीं तो एक्चुअली वो आप ठीक बोल रहे हो, वो आपने कहीं डेरिवेशन अगर देखा होगा तो आप ये ठीक बोल रहे हो। एक्चुअली क्या है कि रेफरेंस, मैंने बोला ना आपको, रेफरेंस आपकी जहां इच्छा है आप वहां ले लो, मैं बोला ना। तो अगर किसी बंदे ने, ये आपका सवाल सही है, अगर किसी बंदे ने रेफरेंस को यहाँ ले लिया ना, इसी पॉइंट को रेफरेंस ले लेगा, तो उसके लिए जो है ना एच टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और फिर ये एच वन यहाँ से यहाँ तक एच वन होगा, ठीक है, और ये एच वन कितना हो जाएगा, ये एच वन एच के बराबर हो जाएगा। तो आपका सवाल सही है, बट मैंने जो रेफरेंस लिया था वो ये वाला ले रखा था, ये मेरा रेफरेंस है। तो मैं जो भी, जो भी मैं मेजरमेंट करूंगा हाइट का, वो इस पॉइंट से करूंगा, ये मेरा मेजरमेंट होगा। किसी का मन है यहाँ रेफरेंस लेने का, ले सकता है बिल्कुल, जो आप पूछ रहे हो बिल्कुल सही है। Rho G H two zero होगा, वो बिल्कुल सही है। अगर आप रेफरेंस यहाँ लोगे तो, अगर आप रेफरेंस यहाँ लोगे तो rho G H two zero होगा। लेकिन रेफरेंस मैंने बोला ना आपको, मैंने इसलिए समझा दिया, पहले ही समझाया, किसी का मन है यहाँ लेने का, यहाँ से क्या आंसर नहीं आएगा क्या रेफरेंस का? आएगा, डेफिनेटली आएगा, नहीं का सवाल ही नहीं है, सेम आंसर आएगा। यहाँ ले लेंगे तो नहीं आएगा क्या रेफरेंस, तब भी आएगा। कहीं ले लो, जहां आपका मन है वहां ले लो, रेफरेंस कहीं भी ले सकते हैं, कोई डाउट मत रखना, आंसर सेम आएगा ना, अलग नहीं आ रहा है। चलो आ जाओ, ये ग्रीन वाला जो है ना, ये ग्रीन वाला मैंने, मैंने रख दिया, इसको रखा, इसको मैं मिटा नहीं रहा हूं, आप समझना इसको, ठीक है, मैं इसको मिटा नहीं रहा हूं। चलो आ जाओ। ठीक है संगीता, क्लियर हुआ क्या? वो ज़ीरो कब होगा? Rho g H two zero होगा, वो ज़ीरो कब होगा? जब आपने रेफरेंस उसी पॉइंट को ले लिया होगा तो वो ज़ीरो हो जाएगा। वो भी कर सकते हो, अच्छा है, लेकिन मुझे लगा कि इतना जल्दी एडवांस पढ़ा देंगे तो थोड़ा दिक्कत हो जाएगा लोगों को। Rho g H T plus half rho V two square, ठीक है। चलो चलो इसमें वैल्यू सबकी पुट करो। पी वन कितना था भाई? एटमॉस्फेरिक प्रेशर है क्या? Rho g H one plus half rho V one square, ठीक है। बताओ किसी कुछ डाउट है यहाँ तक? पूछो किसी कुछ डाउट है। बर्नौली में अप्लाई कर रहा हूँ और तो मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ, मैं तो बर्नौली अप्लाई कर रहा हूँ। इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी बर्नौली सब में यही करना है, जितने बर्नौलीज के जितने एप्लीकेशंस आपको पढ़ना है ना, सब में इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी और Bernoulli, equation of continuity Bernoulli सब में ही करते रहना और कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है। हम्म ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो गुड। आ जाओ, ये पी टू नहीं है, ये एटमॉस्फेरिक, पी टू भी मेरा एटमॉस्फेरिक पे था ना, पी टू भी मेरा एटमॉस्फेरिक पे है, दोनों कैंसिल हो जाएगा क्या? ठीक है सोनी, ठीक है, आ जाओ। अब मेरा क्या आया सर, रिपीट कर दो। जानवी कहाँ से रिपीट करना है? अप्लाइंग बर्नौली तो मैं सिंपल कर रहा हूँ। अगर आपको रेफरेंस, अगर आपको रेफरेंस नहीं समझ में आ रहा तो देखो मैं रेफरेंस फिर से समझा दे रहा हूँ। देखो रेफरेंस को मैं फिर से समझा दे रहा हूँ, जो संगीता ने जो क्वेश्चन उठाया था, देखो रेफरेंस को आप फिर से समझ लो। ये यहाँ पे होल है ना, ये होल है, ठीक है, और यहाँ से नोजल से पानी निकल रहा है और ये पूरा यहाँ पे भरा हुआ है। मैं, मैं रेफरेंस यहाँ पे ले लिया, मेरा जो सवाल था मैंने रेफरेंस यहाँ से ले लिया, तो मैं इसकी हाइट जो है ना, जो टॉप सरफेस है उसका हाइट यहाँ से मेजर करूँगा, जो बॉटम सरफेस है इसका हाइट मैं यहाँ से मेजर करूँगा। ये एच टू है मेरा, ये मेरा रेफरेंस था, ठीक है। और इसका पूरा लेंथ एच दिया हुआ है ना, ये तो क्वेश्चन दे रखा है कि कंटेनर की हाइट एच है, ठीक है। किसी का मन है अगर कोई ये कर रहा है कि नहीं मैं यहाँ पे नहीं लूँगा रेफरेंस, मैं यहाँ पे लूँगा, मैं इसी, इसी पॉइंट को मैं रेफरेंस मान लेता हूँ, इसी को मैं रेफरेंस मान लेता हूँ, मान लो कोई दिक्कत नहीं है, इसको रेफरेंस ले लो। इसको रेफरेंस ले लोगे तो एच टू जो था, जो आपने यहाँ से लेकर के इस लोअर पॉइंट को आपने यहाँ से मेजर किया था तो वो एच टू आया था, लोअर पॉइंट को ही आपने रेफरेंस मान लिया तो एच टू आपका जीरो हो जाएगा। अब एच वन जो बचेगा, ये एच वन बचेगा, ये एच वन होगा, क्योंकि अब आप सारा मेजरमेंट अपने रेफरेंस से कर रहे हो, ये आपका रेफरेंस है। अब आप मेजरमेंट यहाँ से करोगे तो इसकी वैल्यू एच वन हो जाएगी, और ये एच वन वही है जो कंटेनर का हाइट है, तो this H one equal to H. दोनों से आंसर सेम आएगा, कोई डाउट मत रखना, दोनों से आंसर सेम आएगा, हो ही नहीं सकता कि अलग आ जाए। किसी का और किसी का मन है तो कहीं और ले लो, किसी का और मन है भाई, किसी का मन है यहाँ लेने का यहाँ ले लो, यहाँ से भी आंसर सेम आएगा, हो ही नहीं सकता कि गलत आएगा, ठीक है, कोई डाउट मत रखना, डेफिनेटली आंसर सही आएगा। इस पॉइंट का, इस पॉइंट को मान लो ये अगर आपका रेफरेंस है, ये अगर आपका रेफरेंस है तो जो बॉटम है, बॉटम का आप मान लो एच वन मान लो, जो टॉप सरफेस है उसका आप एच टू मान लो।
H two मान लो, ठीक है? आपका आंसर सेम आएगा। होगा क्या ना, ये जो rho g H one rho g H one इस तरफ़ आ रहा होगा एल एच एस में और rho g H two R H S में आ रहा होगा। ये देखो होता क्या है, होता क्या है, rho g H two R H S में आएगा। जब इधर लेकर के जाओगे ना तो rho g H one minus H two आएगा। और कहीं भी रेफरेंस मानोगे ना, कहीं भी, जहाँ इच्छा है वहाँ मान लो, ये H one minus H two तो एच ही रह जाएगा। <clears throat> ठीक है, ये है। देखो यहाँ अगर आपने रेफरेंस माना था तो H1 H था, माइनस एच टू करोगे तो ज़ीरो, यानी इसमें भी एच आएगा। अगर आपने इसको रेफरेंस माना हुआ, ये अगर आपके लिए रेफरेंस है तो H1 में से H2 घटाओगे तो एच आएगा। अगर आपने इसको रेफरेंस माना हुआ है तब भी आप H1 में से H2 को घटाओगे तो आपको एच ही मिलेगा। दिस इज़ लॉजिक. जहाँ मन है वहाँ मानो रेफरेंस, ठीक है, वो चेंज होता है तो चेंज तो आपको जहाँ मानना है वहाँ मान लो, सब बराबर आते हैं, अलग नहीं आएगा। क्लियर है ये चीज? रेफरेंस समझ में आया? अब बताओ भाई, रेफरेंस समझ में आया? ये रेफरेंस है, ठीक है। इसमें भी देखो ये जो पीला वाला मैं है, मैं एक और बार लिख दे रहा हूँ इसको, पीला वाला जो मैं, ठीक है ठीक है, गुड गुड बढ़िया। ये देखो पीला वाले में जब आप H1 one minus H two करोगे ये एच आएगा, ठीक है। ग्रीन वाले में अगर आप ग्रीन वाले में H1 one minus H two करोगे, यहाँ पे भी अगर आप H1 one minus H two करोगे एच आएगा। रेड वाले में भी H1 one minus H two कर लो, एच एच ही आएगा। इसमें आगे कर लो, इसमें आप H1 one minus H two करोगे तो एच ही आएगा, ठीक है। कहीं रेफरेंस मान लो, जहाँ बीच में भी किसी का मानना है बीच में ही मान लेना, यहाँ भी H one minus H two H ही आएगा, अलग नहीं आएगा, ठीक है। क्लियर? चलो बीच वाला करके देखना घर पे, आ जाओ यहाँ आते हैं अभी। हाँ ये ठीक है। उसके बाद मैंने बर्नौली अप्लाई किया। बर्नौली क्या अप्लाई करेंगे? बर्नौली अप्लाई करने के लिए क्या करते हैं भाई? बर्नौली अप्लाई करने के लिए हमारे पास दो होना चाहिए, दो पॉइंट है। यहाँ का मुझे प्रेशर पता है P1, यहाँ का मुझे V1 पता है और यहाँ का H1 मुझे पता है, ठीक है। यहाँ आओ, यहाँ का मुझे P2 पता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यहाँ का V2 मुझे निकालना है, यही स्पीड ऑफ इफ्लक्स मुझे निकालना है। और इस पॉइंट को मैंने H2, H2 height पे ले रखा है, मैंने बर्नौली लगा दिया, इन दोनों के बीच में बर्नौली लगा दिया। P1 plus rho g H one plus half rho V one square बराबर P2 plus rho g H two plus half rho V two square, यही तो बर्नौली था। अब मैं इसके आगे बढ़ रहा हूँ और तो मैं कुछ किया नहीं हूँ। ये V2 है, अगर ये V2 से यहाँ से पानी निकलेगा तो इसका जो लेयर है उसका लेयर भी धीरे धीरे नीचे आ रहा होगा। इसका मान लो, इसका स्पीड V1 मान लो, मुझे ये V2 निकालना है। दिस इज व्हाट, यही स्पीड ऑफ इफ्लक्स होता है। This V2 is called speed of efflux, और ये मुझे निकालना है। अभी तक क्लियर है सबको? बताओ भाई, यहाँ तक क्लियर हुआ? मैं आगे बढ़ूं?
है ना? गुड कोई डाउट है तो पूछो, अभी भी कोई डाउट है तो कुछ किया नहीं है। Equation of continuity and Bernoulli ठीक है? ओके गुड आ जाओ भाई, आगे बढ़ते हैं अब। ठीक है ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब मेरे पास बचा क्या यहाँ पे? यहाँ पे मेरे पास बच गया। Rho g h one plus half rho v one square rho g h two plus half rho v two square. देखो यहाँ रो चारों में रो कैंसिल हो जाएगा, चारों में से रो कैंसिल हो जाएगा। <clears throat> अब मेरे पास क्या बचा? G h one plus half v one square बराबर g h two plus half v two square. यहाँ से g h one minus g h two बराबर half v two square minus half v one square. Clear है यहाँ तक? बताओ भाई, लिख लिए, मैं आगे बढ़ूं? सबने नोट किया, मैं आगे बढ़ूं? चलो ठीक है, बताओ भाई, सभी क्लियर है? ओके जूही बताओ, जूही जूही और कनिष्का, जानवी, दीपक बताओ, दीपक सबके क्लियर है? चलो ठीक है ठीक है, गुड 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 गुड, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। ठीक है ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, आ जाओ। चलो यहाँ पे आ गए हम। अब यहाँ पे मुझे क्या करना था? ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है, गुड गुड, नोट किया करो भाई, बिल्कुल नोट किया। चलो यहाँ पे आते हैं, मेरा क्या इक्वेशन आया भाई, देखना क्या इक्वेशन आया। यहाँ से मैं जी कॉमन ले रहा हूँ और यहाँ से मैं हाफ कॉमन ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से ये टू जी, ओके, आ, देखो होता ये है दीपक की प्रॉब्लम यहाँ आएगा ना, वेट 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 वेट, प्रॉब्लम यहाँ आएगा ना, जब आप इसका, जब आप, जब आप इसका वेलोसिटी निकालने जाओगे ना तो आप फंस जाओगे। आपको, आ, आपके पास दो इक्वेशंस होने चाहिए, ठीक है। आपके पास हाइट पता होगा, एच वन पता होगा, एच टू पता होगा, ए वन भी पता होगा, ए टू भी पता होगा, ठीक है। बट we one, we one और we to दोनों में से कुछ भी नहीं पता है आपको, वी वन और we to में से कुछ भी नहीं पता है, तो आपके पास दो इक्वेशंस होने चाहिए, ठीक है। तो अब आप इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी यूज करके और बर्नौली यूज करके, दोनों को यूज करके जो है ना आप दोनों इक्वेशंस निकाल लोगे, वी वन निकाल लोगे और we to निकाल लोगे, ठीक है, ऐसा करके आप निकाल सकते हो, ये कारण है। ठीक है, चलो आ जाओ आगे देखते हैं ना, आ जाओ आ जाओ जल्दी से इसको डिराइव करते हैं भाई। V two minus V one, ये देखो H one minus H two वाला टर्म आ गया, ये देखो H one minus H two वाला टर्म आ गया ना। चाहे आप रेफरेंस इसको ले लो, चाहे आप रेफरेंस इसको ले लो, ये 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 रेफरेंस ले लो, है ना, चाहे आप रेफरेंस इसको ले लो, रेड वाले को ले लो, कहीं भी रेफरेंस लोगे तो H one minus H two वाला टर्म हमेशा एच के बराबर आएगा। इसलिए मैंने आपको बोला कि रेफरेंस जहां आपका मन है आप वहां ले लो। तो ये H one minus H two जो है ना वो कितना आ गया, टू जी एच बराबर V two square minus V one square. ठीक है, ये आया, समझ में आया क्या यहाँ तक बताओ भाई, यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, ये आ गया। चलो यहाँ पे मैं v1 की वैल्यू जो इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से मैंने v1 निकाला था क्या, पीछे मैंने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से v1 निकाला था, ये देखो मैं इसका वैल्यू पुट करने जा रहा हूँ। ठीक है, चलो आ जाओ। ये सबके नेटवर्क आज स्लो रखे हैं क्या, इतना धीमा रिस्पॉन्स क्यों आ रहा है? ओके ठीक है, बाकी सबको समझ में आ रहा है क्या? नेटवर्क बहुत स्लो रहा है। मुकेश का नंबर है क्या किसी के पास? मुकेश को फोन लगाना पड़ेगा, ऐसे नहीं होगा भाई, ये तो गलत हो रहा है। चलो आ जाओ आगे देखते हैं। ठीक है, चलो ठीक है, कोई नहीं, आ जाओ आगे बढ़ते हैं। टू जी एच बराबर V two minus V one का होल स्क्वायर। यहां से मैं we one की वैल्यू पुट करने जा रहा हूं ना, आ जाओ। टू जी एच बराबर V two square minus V one. V one का वैल्यू क्या है भाई, what is V one? V one कितना था, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से we one आया था मेरा, A two V two by A one, और इसका स्क्वायर करेंगे ना, इसका स्क्वायर। देखो भाई यहां तक क्लियर है, क्लियर है? मैंने we one की जगह पे A two V two by A one put कर दिया है। चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं। गुड गुड गुड, हम्म हम्म ठीक है ठीक है। टू जी एच बराबर V two square minus A two V two by A one, इसका भी स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर, तीनों का स्क्वायर। ठीक है, यहां से we to और we to दोनों तरफ आपको कॉमन दिख रहा होगा, मैं we to को कॉमन निकाल लेता हूं। We to square को अगर मैं कॉमन ले लूंगा तो यहाँ पे वन बचेगा और यहाँ पे A two square by A one square बचेगा। ठीक है, चलो अब ये पूरा टर्म जो इस तरफ है, जो इस तरफ मल्टीप्लीकेशन में है, अगर मैं इसको एलएचएस में भेजूंगा तो ये डिनोमिनेटर में चला जाएगा, तो ये हो जाएगा two G H divided by one minus A two square minus A one square बराबर we to square. Clear है क्या? चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। यहां से मेरा we to जो आएगा ना, हाँ ये we to जो आएगा ना, ये कुछ अंडर रूट आ जाएगा, स्क्वायर वाला टर्म इस तरफ चला जाएगा, one minus A two square divided by A one square. This is the speed of efflux.
<clears throat> यही मैं speed of okay okay wait efflux बोलते हैं। क्लियर ये ड्राइव हो गया, यही स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स था। बताओ भाई, कर लो क्या? बस कैलकुलेशन है और कुछ है नहीं। कॉन्सेप्ट क्या ही है इसमें? बर्नौलीज अप्लाई करना था। रेफरेंस एक आपको डाउट होगा कि रेफरेंस कहाँ लें, कैसे लें, कब लें। जिसका जो इच्छा है वो ले लो। मैंने आपको समझा दिया। अगर किसी को मन कर रहा है कि भाई नोजल जो है ना, नोजल पे ही मैं मैं नोजल पे ही मैं रेफरेंस ले लेता हूँ तो एच टू ज़ीरो हो जाएगा। जो बचेगा वो एच वन बचेगा। Ultimately H one minus H two zero ही आना है। आप जो कर लो। हाँ कैलकुलेशन भी इजी है ना, बिल्कुल, मैं वही तो बोल रहा हूँ। हम्म कैलकुलेशन भी इजी है, क्या ही कैलकुलेशन है, क्या किया है मैंने। हाँ हाँ कैलकुलेशन भी नहीं है, सीख बोलो, कैलकुलेशन भी। बिल्कुल बिल्कुल, जहाँ से रेफरेंस लोगे वो, हाँ। तो बस वही करना है, कुछ है नहीं। रेफरेंस ही एक दिक्कत आप लोगों को, किसी किसी को हो रहा होगा तो रेफरेंस में दिक्कत हो रहा होगा, भाई कुछ है नहीं। हाँ बिल्कुल इजी है भाई, आ गया, चलो आ जाओ आ जाओ, गुड गुड। हाँ हाँ बिल्कुल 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 करके देखो भाई, मैं तो बोल तो रहा हूँ आपको करके देखना ही है, अदरवाइज सब बेकार हो जाएगा। ये वेलोसिटी ऑफ़ इफ्लक्स हो गया, और ये एग्जैक्ट होता है ना। ओके ओके ठीक है, चलो आ जाओ। अब इसका एक एप्लीकेशन देख लेते हैं। इसका एक न्यूमेरिकल है मेरे पास, इसका एक न्यूमेरिकल इसमें दे रखा है। ये देखो ये क्या कर रहा है, ठीक है, ये देखो ये क्या कर रहा है, ध्यान से देखो ये क्या कर रहा है। क्वेश्चन कर रहा है कि एक सिलेंड्रिकल कंटेनर है, इसका जो ये वाला सरफेस है ना, ये इसका बीकर है, ये बीकर है मेरा बीकर, और ये जो है ना ये ऑरिफिस है, इसको क्या बोलते हैं हम, ऑरिफिस। ऑरिफिस, ऑरिफिस मतलब होल होता है, होल, ठीक है, ये ऑरिफिस है और ये बीकर है। क्वेश्चन बोल रहा है एरिया ऑफ़ ऑरिफिस, क्वेश्चन ने बोला है area of orifice divided by area of beaker, इसका रेशियो आपको पॉइंट वन दे दिया गया। ये क्वेश्चन बोला है ना, ये क्वेश्चन बोल रहा है, क्वेश्चन ये दे दिया है, ठीक है। और आपसे पूछ रहा है कि भाई ये the square of the speed of the liquid, जो यहाँ से जो लिक्विड निकल रहा है ना, उस उस लिक्विड का स्पीड नहीं निकालना है, यहाँ से जो लिक्विड निकल रहा है उसका स्पीड नहीं निकालना है, उसके स्पीड का स्क्वायर निकालना है। क्वेश्चन को पहले पूरा पढ़ा करो। देखो ये स्क्वायर बोल दिया है ना इसने, square of the speed, speed नहीं निकालना है। हम जो फॉर्मूला निकाल रखे हैं, ये जो मेरा फॉर्मूला ऑफ़ इफ्लक्स है, ये स्पीड है ना, ये speed which is equals to two G H divided by one minus A two by A one का होल स्क्वायर, कुछ ऐसा है। ओके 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 ठीक है, और इसका अंडर रूट है। This is the speed of efflux, यही क्या है मेरा स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स, ठीक है? हाँ ठीक है शीतल स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स ये मेरा स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स है। क्वेश्चन मुझसे स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स नहीं पूछ रहा है। यहाँ स्क्वायर है ना, ये टर्म देख रहे हो, ये एक स्क्वायर का टर्म है। क्वेश्चन मुझसे स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स का स्क्वायर पूछ रहा है, ये पूछ रहा है। तो क्या करोगे आप, इस रूट को वापस से इसको दे देना। ये बचा क्या, वी स्क्वायर बराबर two G H divided by one minus A two square by A one square. बस ये आंसर आ गया। ठीक है? A two by A one का आपका रेशियो इसने दे रखा है पॉइंट वन तो यहाँ पे पॉइंट वन पुट कर लेना और टू जी एच इसमें जो आप फंसोगे वो एच में फंसोगे, आप एच में फंसोगे। देखो एच में कैसे फंसोगे। मेरा जो, मैंने जो आपको बताया था उसका नोजल कुछ यहाँ था, ठीक है? तो एच क्या था? ये था, ठीक है? ये दिस इज़ एच क्वेश्चन क्या दे रहा है? क्वेश्चन ने यहाँ दे दिया है, क्वेश्चन ने यहाँ पे दे रखा है, ये नोजल है क्वेश्चन का। तो अगर जो टॉप सरफेस यहाँ से, ये कुछ यहाँ से डीके कर रहा होगा, यहाँ से डिसेंड कर रहा होगा, this is the top surface, ये कुछ यहाँ से डिसेंड कर रहा होगा और यहाँ से ये V2 निकल रहा होगा, ये V2 आपको चाहिए। तो हाइट आप कौन सा लोगे? इसकी हाइट अगर पूरी हाइट h दे रखी है, h1 दे रखी है, इस पूरी हाइट, पूरी हाइट को बंदे ने h1 दे दिया, h दे दिया, यहाँ से यहाँ तक का हाइट को वो बंदा एक और क्वेश्चन जो था ना उसमें भी ये हाइट दे दिया गया, h2 दे दिया गया। आपको h1 चाहिए, आपको इस हाइट से मतलब होगा ना, आपको ये h1 चाहिए। तो क्वेश्चन जो दे रखा है ना वो h माइनस एच टू दे रखा है, ये करना आपका h1 निकल जाएगा। आपको h1 चाहिए, h1 की वैल्यू कितनी है? H की h जो है ना वो थ्री मीटर है, पूरा बीकर जो है ना वो तीन मीटर का है, पूरा बीकर जो है वो तीन मीटर का है। ये देखो पूरा बीकर तीन मीटर का है, ठीक है। ये बस क्वेश्चन घुमा रहा है और कुछ कर नहीं रहा। मुझे चाहिए था ये वाला हाइट, मुझे ये हाइट चाहिए था, क्वेश्चन ने इसको छोड़कर सब दे दिया, ये नहीं दिया क्वेश्चन ने। बस ये नीचे का हाइट दे रखा है, देखो नीचे का हाइट दे दिया 52.5, 52.5 सेंटीमीटर दे रखा है, इसको मीटर में कन्वर्ट करोगे तो ये 0.525 मीटर हो जाएगा। मुझे जिसका काम था वो तो दिया नहीं इसने, सब दे देगा तो फिर वो जेई का क्वेश्चन कहाँ रहेगा। तो बंदे ने होशियारी की है जेई वालों ने, ये तो एक तो पूरा ये वाला ये हाइट दे दिया और ये वाला दे दिया, मुझे ये चाहिए था, तो इसमें से इसको घटा लेंगे हम, आंसर आ जाएगा। क्लियर? बताओ भाई, क्लियर? चलो इसको जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे ना तो जो ये h जो है ना, ये जो h है, इस h की वैल्यू, इस h की वैल्यू जो है ना, ठीक है ठीक है ठीक है, गुड गुड, इस h की वैल्यू जो है ना वो आएगी three minus point three minus zero point five two five, ये अप्रॉक्स, ये एग्जैक्ट आएगा two point five, three point five two five है ना, two point four six five, four seven five, यस राइट हाँ एग्जैक्टली वंशिका। वो तो क्या ही दिया है सवाल, हो गया। कितना आसान सवाल है भाई। बंदा करेगा क्या? मैंने आपको मैंने आपको स्ट्रेस बाई स्ट्रेन में भी बताया था, यंग्स मॉडुलस में भी याद है एक सवाल आया था, एक सवाल आया था force by area by delta L by L, ठीक है। हाँ तो हाँ ठीक है, तो इस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि इसकी औकात क्या है जेई की, भाई या तो ये एफ में कुछ ना कुछ करेगा, ये फॉर्मूला से पूछेगा, फॉर्मूला से आगे तो जेई जा नहीं सकता है, उसकी भी प्रॉब्लम है। वो क्या करेगा, आपसे एफ में घुमाएगा, आपको आपको ए में घुमाता रहेगा, यही तो करेगा वो। बट ये भी आपका तभी स्ट्राइक करेगा ना एग्जाम के टाइम, ये तब स्ट्राइक करेगा जब आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करके गए होगे, अदरवाइज आपका स्ट्राइक नहीं करेगा। तो इसलिए बताता हूँ कि भाई प्रैक्टिस हमेशा किया करो। चलो ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया, ये सवाल क्लियर है, किसी को डाउट है? ये मेरा सवाल था, ये मैंने आपको बताया हुआ है, यहाँ तक नोजल, यहाँ तक ये पूरा पानी भरा हुआ था, ये पूरा पानी भरा हुआ था इसमें। इसने ना क्या किया, इसने नोजल को यहीं बना दिया, मैंने यहाँ बनाया था नोजल वहां बना दिया। अल्टीमेटली आपको जहां से पानी लीक हो रहा है वो वाला वेलोसिटी और जहां से पानी एग्जिट कर रहा है, ओके, जहां से पानी एग्जिट कर रहा है ये वाला वेलोसिटी के बीच का हाइट चाहिए होता है, ये हाइट चाहिए होता है। उसने कहाँ हाइट दे रखा है मुझे उससे मतलब नहीं है, मुझे बस ये वाला हाइट चाहिए। क्लियर है क्या ये सवाल? चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ आ जाओ, बहुत कुछ देखना है अभी, मेरे पास टाइम नहीं है ज्यादा। हम्म, देखो इसमें एक और बहुत बड़ा ये है, ये जो सवाल आया इसमें ये जो A two by A one है ना, ये एग्जैक्ट है, इसको मैं एग्जैक्ट बोलता हूँ। ये इक्वेशन जो आता है ना, ये हमारा एग्जैक्ट कहलाता है, एग्जैक्ट इक्वेशन है ये, ठीक है। अब मैं इसको अप्रोक्सीमेट करने जा रहा हूँ, ये एग्जैक्ट है, ठीक है। सपोज करो, suppose suppose A one is much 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 greater than A two, जो ऊपर का जो टॉप सरफेस है, जो बीकर आपने ले रखा है, उस बीकर का जो टॉप सरफेस है वो उसका एरिया बहुत बड़ा है विथ इन कंपैरिजन टू ये नोजल, नोजल के कंपैरिजन में। अगर इसका एरिया बहुत बड़ा है इस नोजल के कंपैरिजन में तो क्या होगा, ये मेरा सवाल है, तो क्या होगा? तो चलो देखते हैं। ए वन को डिनोमिनेटर में लेकर के जाएंगे तो यहाँ वन बचेगा, यानी one is much much greater than A two by A one. तो वन अगर A two by A one जो रेशियो आ रहा है, रेशियो किसका है ये, जो रेशियो किसका है ये, छोटा नोजल जो है ना, ऊपर में नोजल है, ए टू है ऊपर में, ऊपर में छोटा वाला एरिया है और नीचे बड़ा वाला एरिया है, और बड़ा वाला एरिया बहुत बड़ा है, छोटा वाला बहुत छोटा है, तो अल्टीमेटली ये वन से मेरा बहुत छोटा आ जाएगा, like one minus one minus zero point zero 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 seven, कुछ ऐसा आएगा। इसको अप्रोक्सीमेटली मैं वन लिख सकता हूँ ना, इसको मैं नेग्लेक्ट कर दूंगा, समझ रहे हो? अगर A two by A one ratio जो मैंने निकाला वो रेशियो मेरा कुछ ऐसा आ रहा होगा, इतना छोटा, वन से इतना छोटा वैल्यू आ रहा होगा, जो उसका जो टॉप सरफेस है उसका एरिया बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा एरिया है, और जो नोजल है उसका एरिया बहुत छोटा एरिया है, तो मैं उसको नेग्लेक्ट कर सकता हूँ। मैंने नेग्लेक्ट कर दिया, ये वन के बराबर आया।
ठीक है, इसको इसको नेग्लेक्ट करने का और भी मेरे पास स्ट्रॉन्ग रीजन है ना, इसको नेग्लेक्ट करने का मेरे पास और भी स्ट्रॉन्ग रीजन है। ये तो आपने A two by A one है, जो फॉर्मूला आता है उसमें क्या है भाई? फॉर्मूले में क्या है? फॉर्मूले में क्या है? A two by A one का होल स्क्वायर भी एक होता है ना, इसका एक स्क्वायर भी होता है। तो इसको तो आपने ऐसे ही निगलेक्ट कर दिया, लेकिन नेग्लेक्ट करने का मेरे पास एक और रीजन है, क्योंकि ये एक तो ये छोटा है और छोटा का आप स्क्वायर और कर दे रहे हो, अब ये और छोटा होने जा रहा है, देखो one minus point zero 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 seven, इसका अब आप स्क्वायर अगर करने जा रहे हो तो ये कितना आ रहा है? One minus point zero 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 और ये फोर नाइन आ रहा है। तो अब तो इसको आप डेफिनेटली नेग्लेक्ट ही कर दोगे। समझ में आया? इसको इसको नेग्लेक्ट करने का मेरे पास बहुत स्ट्रांग रीजन है। एक तो ये खुद ही छोटा था A two by A one, मतलब कि नीचे वाला जो नोजल है, नीचे वाले नोजल का मान लो कि मान लो point point one metre square का एरिया है, ठीक है, ये नीचे वाला ए टू, और जो ऊपर वाला है, ऊपर वाला मान लो वन मीटर, मान लो दस मीटर, मान लो दस, मान लो सौ मीटर, मान लो सौ मीटर, सौ मीटर स्क्वायर, तो ये कितना आ गया? ये पॉइंट जीरो जीरो वन आ गया, ठीक है, मीटर स्क्वायर आया। तो वन के कंपेरिजन में तो ऑलरेडी छोटा है, जो फॉर्मूले में ना इसका स्क्वायर भी आ जा रहा है। तो अब मैं क्या करूंगा, one minus point zero zero one का स्क्वायर करूंगा। अब ये कितना हो जाएगा, one minus point zero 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 one आ रहा है। तो इसको तो मैं अप्रोक्सीमेटली वन लिख ही सकता हूँ, ये मैं बताना चाह रहा हूँ। इसको नेग्लेक्ट करने का तो मेरे पास रीजन है कि इतना छोटा एरिया है तो ठीक है, ये तो मैं नेग्लेक्ट कर ही दूंगा। मेरे पास और भी स्ट्रांग रीजन है कि भाई इसका जो, अब इसका मुझे स्क्वायर भी करना है, एक छोटा quantity A two by A one एक छोटा क्वांटिटी है, इसका स्क्वायर कर रहे हो वो और भी छोटा हो जा रहा है, तो मैंने इसको नेग्लेक्ट कर दिया, ठीक है। देखो अब नेग्लेक्ट करके आया क्या मेरे पास, वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स क्या था, वेलोसिटी ऑफ इफ्लक्स मेरा था two G H divided by one minus A two square by A one square का स्क्वायर रूट, यही था ना। मैंने इसको नेग्लेक्ट कर दिया, ठीक है ना, using approximation, using A one is much much greater than A two, जो we to आया ना वो कुछ आया two G H by one आया। इसको मैंने वन के कंपेरिजन में मैंने इस पूरे को नेग्लेक्ट कर दिया। क्या ये चीज समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? कोई है जो इसे नहीं समझ में आ रहा है? बताओ मुझे। मैंने ये A two by A one है क्या, पहले इसको समझो कि ये A two by A one है क्या। ये A two by A one जो है ना, ये, ये ठीक है, ये ए टू है ना, ये दिस इज ए टू, ये ए टू है, ये ए वन है, सॉरी ये ए वन है और ये ए टू है, ठीक है। ए टू बहुत छोटा है तो A two by A one, A two क्या है मेरा बहुत छोटा है और ए वन मेरा बहुत बड़ा है, तो इसका जो डिवीजन होगा ना वो मैं उसको मैं क्या करूंगा, नेग्लेक्ट कर दूंगा, neglect in comparison with, in comparison In comparison to one one के कंपैरिजन में ये बहुत छोटा आने जा रहा है तो मैंने इसको नेग्लेक्ट कर दिया। इस पूरे टर्म को मैंने नेग्लेक्ट कर दिया। नेग्लेक्ट करने का एक और सॉलिड रीजन आप ढूंढ सकते हो। ये तो छोटा तो है ही। अब उस छोटे का मुझे स्क्वायर भी करना है। छोटे का स्क्वायर और छोटा होता है। पॉइंट वन का अगर आप स्क्वायर करोगे तो ये पॉइंट ज़ीरो वन होगा। पॉइंट ज़ीरो नाइन का स्क्वायर करोगे ना तो ये point zero zero eight one होगा। अगर इसका स्क्वायर करोगे तो। किसी भी छोटे वन से छोटे टर्म का फ्रैक्शन का अगर आप स्क्वायर करते हो ना तो वो और छोटा ही होता जाता है। वो दिन और छोटा होता जाएगा। यहाँ पे आप पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री का स्क्वायर करने जाओगे तो इसका आएगा point zero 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 nine आएगा। तो मैं इसको नेग्लेक्ट कर रहा हूँ। पहले तो मैं इसी को नेग्लेक्ट कर दे रहा हूँ, क्योंकि यही बहुत छोटा है। लेकिन अगर उसका स्क्वायर है तो, तो वो और छोटा आ रहा है। अब तो मैं मज़े में नेग्लेक्ट करूँगा कॉन्फिडेंटली। यहाँ से मेरा आ गया we to बराबर under root two G H. बताओ भाई ये क्लियर है? Speed of efflux, okay good. और ये अप्रोक्सीमेटेड है ना, ये मत भूलना कभी भाई, ये अप्रोक्सीमेटेड वाला है, ये अप्रोक्सीमेटेड है, इसको मत भूलना ना, ये अप्रोक्सीमेटेड है। और वो जो था ना वो एग्जैक्ट है, ये एग्जैक्ट है ना, एग्जैक्ट, ये एग्जैक्ट है। ये फॉर्मूला आप तभी लगाना, we to बराबर under root two G H तभी लगाओगे जब आपको बोला जाएगा, अलग से जब आपको बोला जाएगा only when A one is much much greater than A two, अगर आपको ये बोला जा रहा है तभी आप लगाओगे, अदरवाइज आपको एग्जैक्ट एग्जैक्ट ही आपको लेके चलना है। जो आईआईटी का सवाल था वो एग्जैक्ट पे था, वो अप्रोक्सीमेशन वाला नहीं था, क्योंकि वहाँ पे A two by A one की वैल्यू पॉइंट वन दे दी गई थी। आईआईटी वाले में याद है, आईआईटी वाला जो प्रॉब्लम था उसमें A two by A one की वैल्यू पॉइंट वन दी गई है। तो अब आप क्या करोगे, वन माइनस पॉइंट वन का स्क्वायर करोगे तो ये हो जाएगा one minus point zero one आएगा, ठीक है। ये पॉइंट नाइन नाइन आ गया, तो वन और पॉइंट नाइन नाइन को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हो, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो ये जेई वाला सवाल था, जेई के सवाल में यही आएगा। चलो भाई आ जाओ, अब कहाँ गए हम, हम्म कहाँ पे गए हम, कहाँ तक पहुँचे भाई हम, A two by A one तक पहुँच गए। चलो ठीक है, यहाँ तक आ गया। हाँ मैं यहाँ पे आया, ये अप्रोक्सीमेटेड कर लिया, अप्रोक्सीमेशन समझ में आया। अप्रोक्सीमेशन मैंने क्यों किया, क्योंकि ए टू बाई वन अपने आप में छोटा था, उसका स्क्वायर करोगे तो बहुत छोटा हो जाएगा, अल्टीमेटली इसको नेग्लेक्ट कर देना है पूरे, हटाओ, ये आ गया। चलो अब इसके आगे चलते हैं ना, इसके आगे चलते हैं। पेज है यार, पेज तो ही बहुत है मेरे पास, आ जाओ इसके आगे चलते हैं। Good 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 very good, इतना आसानी से समझ जाते हो ना सब, मजा आ जाता है। ओके मेरा अभी क्या आया, टू जी एच आया, ठीक है। और ये क्या था? ये स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स है। ध्यान से समझो, यही मेरा स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स आया। ध्यान से समझो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पीड ऑफ़ इफ्लक्स आया। और ये अप्रोक्सीमेटेड है, इसको मत भूलना प्लीज़। ये तो आप ये अप्रोक्सीमेशन से आया ना, ये अप्रोक्सीमेशन से आया हुआ है, ये एग्जैक्ट नहीं है, इसको मैंने अप्रोक्सीमेट किया हुआ है तभी आया। ये इक्वेशन आपको कुछ दिख रहा है क्या? अगर कभी आपने मैकेनिक्स में पढ़ा होगा, लाइक प्रोजेक्टाइल वगैरह में, ये इक्वेशन आपको दिख रहा है क्या? We to बराबर किसी भी एक, कोई भी एक velocity under root two G H कब आता है? कभी पढ़े हो? कोई भी velocity under root two G H आता होगा, बहुत फैमिलियर है, बहुत जाना पहचाना है ये। बताओ ये कहीं देखे हो तो, कोई है जो कहीं देखा है? हाँ तो बताओ शीतल, कहाँ पढ़ी हो, कहाँ पढ़ा है आपने? ओके चलो ठीक है। ये एक फ्रीली फॉलिंग बॉडी का वेलोसिटी होता है। अगर कोई पार्टिकल, अगर कोई पार्टिकल फ्री फॉल कर रहा होता है तो उसका ही वेलोसिटी होता है। देखो सपोज़ करो कि यहाँ पे एक पार्टिकल है, ठीक है, यहाँ पे एक पार्टिकल है, ये पार्टिकल फ्री फॉल कर रहा है, ये फ्री फॉल कर रहा है ना, free fall, free fall, free fall का मतलब क्या होता है? इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? ज़ीरो। अभी नीचे फॉल कर रहा है, फॉल कर रहा है, फॉल कर रहा है, यहाँ आया, यहाँ पे पहुँच गया अब ये, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक का मान लो कि ये एच हाइट डिसेंड कर चुका था, मैं मान के चल रहा हूँ कि एच हाइट नीचे आ चुका था। मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि मुझे इसकी वेलोसिटी बताओ, what is v, v y equals to what, और u y initial velocity in y direction zero. अगर ये ज़ीरो है तभी ये फ्री फॉल होता है। इसको मैं इसको मैंने फ्री फॉल किया ना, ये free fall, this is called free fall, ये फ्री फॉल है। इसको मैं फेंक नहीं रहा हूँ ना, इसको अगर मैं फेंकूँगा तो इसके पास तो इनिशियल वेलोसिटी आ जाएगा, तो that is not called free fall. Free fall का मतलब होता है मैंने फ्रीली इसको छोड़ दिया, अब ये गिरना शुरू कर रहा है, तो जब ये एच हाइट नीचे आता है तो इसके पास वेलोसिटी कितनी होती है, ये मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ठीक है। तो इसकी वेलोसिटी देखो क्या होता है भाई, मेरे पास जनरल इक्वेशन क्या होता है, एक जनरल इक्वेशन मेरे पास है, एस बराबर वी स्क्वायर बराबर u square plus two A S, ये एक जनरल इक्वेशन है। इसमें इसको मैं वाई एक्सिस की तरफ़ अगर यूज़ करना चाहूँ तो मैं कैसे यूज़ करूँगा, मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ क्या, V square V Y square बराबर u y square plus two A y, सब चीज वाई रह जाएगा, ये एस के जगह पे वाई आ जाएगा, ए की जगह पे ए वाई आ जाएगा, ए वाई, ए की जगह पे ए वाई आ जाएगा, यू के जगह पे यू वाई आ जाएगा, वी के जगह पे वी वाई आ जाएगा, क्योंकि मैं वाई में काम कर रहा हूँ। चलो यहाँ पे यू वाई सबको ज़ीरो दिख रहा होगा ना, <clears throat> आ जाओ, यहाँ से क्या आ गया भाई, वी वाई क्या आ गया, वी वाई स्क्वायर जो आ गया ना, ये two A Y and Y आ गया। ए वाई की वैल्यू कितनी है भाई बताओ, ए वाई क्या है यहाँ पे, what is A Y, कोई बता सकता है? ए वाई, ये जो फ्री फॉल करता है तो ए वाई की वैल्यू कितनी होती है? एक्सीलरेशन इन वाई डायरेक्शन, कोई पार्टिकल अगर फ्री फॉल कर रहा होता है तो इसके पास कौन सा एक्सीलरेशन होता है?
राइट, जी होता है। जी को आप माइनस जी प्लस जी जो आपको मानना है आप कर सकते हो। ये मैथ्स का जगलिंग है, आप जगल करते रहो। कोई किसी का मन है कि भाई यहाँ से मैं नीचे जा करके मैं पॉजिटिव ले रहा हूँ, किसी का मन है कि मैं इसको निगेटिव लूँगा, जो मन है वो करो। Right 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 right, gravity. अगर यहाँ से ऊपर जा रहा हूँ तो इसको मैं अगर पॉजिटिव लियो तो इसको आपको निगेटिव लेना पड़ेगा, अगर निगेटिव ले लियो तो इसको आपको पॉजिटिव लेना पड़ेगा। ये जगलिंग आप करते रहो। Right, acceleration due to gravity. तो ए वाई को अकॉर्डिंगली आप प्लस भी ले सकते हो और माइनस भी ले सकते हो जी, अकॉर्डिंगली जो आप, जो आप अज्यूम करे हो वो, ठीक है। तो इसको मैं एक ट्रिक से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, आपका जो इच्छा है आप वो ले सकते हो, ठीक है। किसी का मन है ये लेने का प्लस, किसी का मन है कि भाई मैं नीचे वाले को मैं निगेटिव ले लूँगा तो फिर ऊपर वाले को पॉजिटिव लेना पड़ेगा, ये भी कोई कर सकता है। लेकिन जब आप नीचे वाले लोगे तो आपको ये, आपको निगेटिव यहाँ पे लेना होगा, और अगर आप ऊपर लेके ये जो साइन है हरा वाला, हरा वाला जब जो मैंने ले रखा है उसके अकॉर्डिंग पॉजिटिव होगा, किसी का मन है लाल लेने का तो लाल वाले के अकॉर्डिंग ये निगेटिव हो जाएगा। आंसर सेम आएगा, गलत नहीं आएगा, मेक श्योर। ये मैथ्स हमें इतनी आजादी देता है, मैथ्स इतनी इंडिपेंडेंस देता है, जिधर मेरा मन करता है मैं उधर पॉजिटिव मानूँगा, जिधर मन करेगा उधर निगेटिव मानूँगा। लेकिन शर्त यह है कि एक तरफ जब आप पॉजिटिव मानते हो तो दूसरा अपने आप को निगेटिव हो जाएगा। इस शर्त के साथ मैथ्स को आप फॉलो करो, हमेशा कामयाब होगा ये, कभी आपको फेल नहीं, फेल नहीं करेगा ये, कभी फेल नहीं होगा, मैथ्स फेल कर जाएगा ना। तो इस साइन कन्वेंशन को याद रखना है, कोई जबरदस्ती नहीं है मैं नीचे वाले को पॉजिटिव क्यों ले रहा हूँ, कोई जबरदस्ती नहीं है, निगेटिव ले लो, आंसर आएगा सेम आएगा, हो ही नहीं सकता ये गलत आ जाए, वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए। तो मैं इस वाले के साथ जा रहा हूँ, प्लस वाले के साथ, आ जाओ भैया। तो वी वाई स्क्वायर की वैल्यू आ गई टू जी, और ये वाई क्या है, वाई एच है, यही एच है ना, वाई, वाई में जो डिस्टेंस तय किया दैट इज द डिस्टेंस, ये एच हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से वी वाई की वैल्यू कितनी आ गई, दिस इंप्लाइज, ठीक है, वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन, ठीक है। ये अंडर रूट आएगा, अंडर रूट आएगा, sorry sorry sorry, under root आएगा। ये दोनों आपको दिख रहा है क्या? इस चीज को सबसे पहले टॉरिसेली ने पकड़ा था, इसको सबसे पहले टॉरिसेली ने आइडेंटिफाई कर लिया था कि आ, किसी बीकर में अगर इसका होल बहुत बड़ा है, ये वाला टॉप सरफेस बहुत बड़ा है, छोटा बहुत सरफेस छोटा है, छोटा जो नीचे का जो नोजल है वो बहुत छोटा है, तो जो यहाँ से जो वेलोसिटी निकल रही है, पानी ऊपर से आ रहा है, ये नीचे से निकल रहा है, तो यहाँ जो निकलते टाइम जो इसकी वेलोसिटी है ना, वो एक फ्री फॉल पार्टिकल की तरह काम करता है। ये टॉरिसेली ने पकड़ा था इसको। तो speed of efflux, speed of efflux is same is equal to equal to a particle, equal to the velocity of a particle, equal to the velocity, equal to the speed of a particle, speed of a particle पार्टिकल ही ठीक है, स्पीड ऑफ ठीक है, speed of efflux is equal to the speed of a particle falling freely, falling freely, freely under, under the gravity, gravity and descended and under the gravity descended, D E S C E N D E D, descended a height h, height h, ठीक है। This theorem is known as, this is called Torricelli theorem. हाँ खुशी आप माइक, खुशी आप म्यूट करके रखो। This is called Torricelli. इसे सबसे पहले आइडेंटिफाई किसने किया था? टॉरिसेली ने आइडेंटिफाई किया था। This is called Torricelli's theorem, ठीक है, क्लियर। इसी को नहीं, ठीक है चलने तो कोई दिक्कत नहीं है। इसी को टॉरिसेली's थ्योरम कहा जाता है। समझ में आया टॉरिस का, टॉरिसेली का थ्योरम समझ में आया क्या बताओ? टॉरिसेली का थ्योरम समझ में आया भाई? ठीक है, वो जो इफ्लक्स से जो वेलोसिटी आ रही थी ना, इफ्लक्स से जो, इफ्लक्स से जो नोजल से जो पानी आ रहा था, तो ये एच हाइट पे था। गुड गुड ख्याति, ठीक है, ठीक है शीतल। तो वो जो पानी जो भरा हुआ था ना, वो एच हाइट पे भरा हुआ था। तो कुछ ऐसे समझ लो ना कि पानी जो भरा हुआ था ये बिल्कुल कुछ ऐसे हो रहा है, देखो ये बिल्कुल ना कुछ ऐसे हो रहा है, लाइक ये देखो, ये यहाँ पे, ठीक है, ये यहाँ पे अगर पानी भरा हुआ है सपोज करो, इसमें पूरा में पानी भरा हुआ था, तो यहाँ से कुछ वेलोसिटी निकल रहा है, तो इसकी जो वेलोसिटी है ना ये under root two G H आया, यहाँ से यहाँ तक का हाइट टू जी एच था। तो इसको ना आप समझो ना, अब आप क्या समझो ना, अब आप समझो कि यहाँ पे ना एक, एक ना यहाँ पे ना एक पार्टिकल रखा हुआ है, ठीक है, और इसकी इनिशियल वेलोसिटी v कितनी है, जीरो है, और ये अंडर ग्रेविटी फॉल कर रहा है। ये क्या है, अब आप ये समझो कि ये पार्टिकल फॉलिंग अंडर ग्रेविटी, ये बस ग्रेविटी के अंदर फॉलन अंडर ग्रेविटी, ठीक है। वो जो कंटेनर में पानी रखा हुआ था ना, सब कुछ भूल जाओ आप, सब कुछ भूल जाओ। अगर आपको नोजल का स्पीड निकालना है तो उसमें पानी रखा था, वो we one से आ रहा था, भूल जाओ, सब कुछ भूल जाओ। तो नोजल का वेलोसिटी हम कैसे निकाल लेंगे, हम मान के चलेंगे कि जो पानी यहाँ तक भरा हुआ था ना, यहाँ पे एक पार्टिकल रखा हुआ है और उसे मैंने गिरा दिया, और इस कंटेनर की हाइट एच थी, तो अगर मैं आपसे नोजल का स्पीड पूछूँ तो आप, आप उसको रिलेट कर सकते हो फ्रीली फॉलिंग पार्टिकल से अंडर ग्रेविटी, जो ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में आकर के जो पार्टिकल लीव कर रहा होता है, गिरता है, वो उसका वेलोसिटी सेम होता है। यही टॉरिसेली का थियरम था, टॉरिसेली ने इसको यही बताया था। कुछ बड़ा चीज नहीं है, बट टॉरिसेली ने इसको आइडेंटिफाई किया तो भाई उसके नाम पे आया। वो ये रिकॉग्नाइज कर गया भाई कि जो यहाँ से जो नोजल से पानी आ रहा है वो बिल्कुल एक फ्रीली फॉलिंग पार्टिकल की तरफ बिहेव कर रहा है, वो पानी पूरा का पूरा पानी नोजल से निकलने वाला। लेकिन ये अप्रोक्सीमेटेड है ना, ये एग्जैक्ट नहीं है।
जो टॉरिसेली जहाँ से पकड़ के शुरू किया था निकालना ना उन्होंने, वहाँ वो वही इक्वेशन ही मेरा अप्रोक्सीमेटेड है। ये तो वेलोसिटी अप्रोक्सीमेटेड वाला था भाई, टॉरिसेली ने शुरू ही किया अप्रोक्सीमेटेड वाले से, तो अप्रोक्सीमेशन के बाद ही ये सब होता है, पहले नहीं। क्लियर? चलो आ जाओ। देखो अब सपोज करो कि यहाँ पे कोई पार्टिकल है, ये देखो यहाँ पे एक, एक ऑब्जेक्ट, ठीक है, यहाँ पे मैंने होल कर दिया ये, ठीक है, ऐसा कुछ है, पूरा यहाँ तक पानी भरा हुआ है मान लो, ठीक है, यहाँ तक पानी भरा हुआ है, पूरा ना पूरा फुल पानी भरा हुआ है, देखो भाई, ठीक है, <clears throat> यहाँ पे पूरा पानी भरा हुआ है। तो ऑब्वियसली यहाँ से अगर नोजल, ये नोजल है तो यहाँ से पानी निकलेगा, वी टू मैं इसको मान लेता हूँ, और यहाँ से कुछ वी वन से ड्रॉप हो रहा होगा, वी वन से ड्रॉप हो रहा होगा, ठीक है। आ, ये इसका हाइट है। मान लो कि जो नोजल जो किया गया है ना, नोजल जहाँ पे उसने किया है वो सपोज कर लो कि इसकी हाइट एच बाई फोर है, और ये नोजल जमीन से जो है ना वो थ्री एच बाई फोर पे है, थ्री एच बाई फोर पे है, ठीक है। और यहाँ से निकलेगा भी, ऑब्वियस ही बात है, अगर यहाँ पर यहाँ होल करोगे तो निकलेगा। तो ये this is called speed of efflux, यही मेरा क्या है, speed of efflux, speed of efflux. मैंने यहाँ पे नोजल बनाया हुआ था, बट यहाँ पे बनाया, कोई दिक्कत नहीं है। स्पीड ऑफ इफ्लक्स आप कहीं भी, कहीं भी बनाओगे आपका हाइट चेंज करता जाएगा। अगर आपने यहाँ पे बनाया था तो ये पूरा हाइट लोगे आप, यहाँ पे बनाया था तो आप three H by four plus H by four लोगे। टॉप सरफेस जहाँ से पानी डिसेंड करना शुरू कर रहा है और जहाँ से एग्जिट कर रहा है, पूरा हाइट आपको चाहिए होगा। इसमें यहाँ से पानी एग्जिट कर रहा है और यहाँ पानी यहाँ से डिसेंड करना शुरू कर रहा है, तो मुझे ये वाला हाइट चाहिए होगा। सिंपल। किसी का मन है नोजल यहाँ बना देने का, बना दो, लेकिन हाइट अब यहाँ से ले लेना, ये वाला हाइट आपको चाहिए होगा, टॉप और बॉटम का हाइट चाहिए। किसी का मन है नोजल यहाँ बनाने का, यहाँ बना दो, यहाँ से लेकर के अब आप, आपको जो ना ये वाला हाइट चाहिए। तो फॉर्मूला वही है, स्पीड ऑफ इफ्लक्स का फॉर्मूला वही है, under root two G H, ठीक है। ये मान, मैं मान के चल रहा हूँ A one is much much greater than A two है, ये ए टू है और इसका एरिया ए वन था, ठीक है। मैं ये मान के चल रहा हूँ A one is much much greater than A two than approximated. ये अप्रोक्सीमेशन वाला होता है ना, ये वेलोसिटी कौन सा है, ये अप्रोक्सीमेशन वाला है। अगर ये एग्जैक्ट होता तो इसके नीचे एक one minus A two square by A one square का टर्म भी आता, ये पूरा अंडर रूट में आता। लेकिन मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसमें आप अप्रोक्सीमेशन यूज करना। ये जो बीकर का जो एरिया है ना वो बहुत बड़ा है, नोजल बहुत छोटा है, तो आप अप्रोक्सीमेशन यूज कर लेना, ठीक है, क्लियर। चलो आ जाओ, अब आगे बढ़ते हैं ना। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। ओके गुड गुड गुड, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। ओके क्या हो गया यार, हाँ चलो। यार, खुशी क्या कर रही है भाई, इसको म्यूट करना पड़ेगा, रुको, ये खुद से म्यूट नहीं करेगी अब।
चलो ठीक है, आ जाओ। अब उसका म्यूट हो गया, आ जाओ, यहाँ पे पहुँच गए हम। ये टू जी एच था ना, यहाँ से एच की वैल्यू बताना भाई, एच की वैल्यू कितनी है? Two G H by four, ठीक है। ये अल्टीमेटली कितना आ गया? And yes right right, G H by two, ठीक है। ये this is the velocity of efflux, ये we to है ना, यही we to था, ये मैंने आपको दे दिया। मेरा, मेरा ये सवाल नहीं ना, ये तो आप निकाल लोगे, ये तो कोई सवाल ही नहीं है, ये तो आपने निकाल लिया, तो अप्रोक्सीमेटेड था। मेरा सवाल ये है, मेरा सवाल ये है, जब यहाँ से निकलना शुरू करेगा पानी, इस नोजल से निकलना शुरू करेगा तो कुछ ये आगे जाएगा, आगे जाके ये गिरेगा, है ना, कुछ इस तरह से ये फॉल करेगा भाई, और इस तरह ये ग्राउंड को हिट करेगा, यहाँ पे ग्राउंड को हिट करेगा क्या? तो मेरा ये सवाल है कि आप मुझे रेंज बता दो, रेंज, ठीक है। दिस इज द क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है। यहाँ तक आने के लिए, यहाँ का वेलोसिटी निकालने के लिए, इस नोजल की स्पीड को निकालने के लिए मैंने क्या किया, मैंने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी अप्लाई किया पहला, और दूसरा मैंने अप्लाई किया बर्नौली, और तीसरा मैंने क्या किया, अप्रोक्सीमेशन, ठीक है। मैंने क्या किया, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी निकाला, मैंने इक्वेशन ऑफ बर्नौली यूज किया, बर्नौली इक्वेशन या इक्वेशन ऑफ बर्नौली जो करना है कर लो, बर्नौली यूज किया, ठीक है। और तीसरा मैंने क्या किया, अप्रोक्सीमेशन, ठीक है। जब ये तीनों किया तो मेरे को ये वेलोसिटी आ गया, v बराबर we to बराबर under root two G H, H की वैल्यू मैंने पुट कर दी, ये मेरा वेलोसिटी, यहाँ का वेलोसिटी मुझे मिल गया। मेरा सवाल ये है, जब पानी यहाँ से निकला होगा तो जैसे ही ये यहाँ से निकला होगा तो अल्टीमेटली एक प्रोजेक्टाइल का रूप ले लेगा, ये एक प्रोजेक्टाइल बन जाएगा ना, तो अल्टीमेटली ये धीरे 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 ये ग्राउंड को हिट करेगा, कहीं ना कहीं एक पॉइंट पे वो जाके ग्राउंड को हिट करेगा। मेरा ये सवाल है कि आप रेंज बता दो मुझे, उसने ये ज-, जो जार था उस जार से, उस बीकर से कितना दूर जाकर के वो ग्राउंड को हिट किया होगा, ये मेरा सवाल है। आ जाओ, चलो। तो वो सिंपल प्रोजेक्टाइल का सवाल है, मैं यहाँ तक जो हो रहा है ये सबको मैं भूल जाता हूँ, इसको मैं भूल जा रहा हूँ, मैं सिर्फ इसकी बात कर रहा हूँ। मान लो कि कोई एक लड़का क्लिफ पे खड़ा है, एक क्लिफ है, ठीक है, इस क्लिफ पे एक लड़का खड़ा है, कोई एक लड़का मान लो यहाँ पे खड़ा है, वो बंदूक लिए हुए है और है ना वो, वो बंदूक से वो फायर कर रहा है, ठीक है। यहाँ से बुलेट निकलेगा ना, बुलेट, इस बुलेट की स्पीड दे रखी है जी एच बाई टू, और ये बाकी बच गया कितना, ये बाकी कितना बच गया था भाई, बाकी कितना बच गया था, थ्री एच बाई फोर बच गया था ना। चलो अब ये बुलेट फायर करेगा तो ऑब्वियस है कि ये कुछ बुलेट जो है ना वो कुछ ऐसे थ्री एच बाई फोर, हाँ ठीक है ठीक है, थ्री एच बाई फोर यहाँ पे आया होगा। मैं आपसे ये डिस्टेंस पूछ रहा हूँ, ये डिस्टेंस मुझे आप बता दो, दिस इज द रेंज, क्लियर? सवाल समझ में आया क्या? सवाल वही बीकर वाला सवाल है, लेकिन मैंने आपको प्रोजेक्टाइल में चूंकि आप ये सब कर चुके हो तो मैंने आपको इस तरह से समझाने की कोशिश की है। वही सवाल, सवाल ये फ्लूइड मैकेनिक्स का है, जो नोजल से जो पानी गिरना शुरू होता है वो पानी कहाँ जाके हिट करेगा ग्राउंड को, इस ग्राउंड को कहाँ पे हिट करेगा, ये मेरा सवाल था। बट प्रॉब्लम ये है कि ये आप प्रोजेक्टाइल में पढ़ चुके हो तो मुझे लगा कि चलो थोड़ा प्रोजेक्टाइल से समझा देते हैं। अल्टीमेटली बंदा ये क्या है, बंदूक लेके खड़ा है, उसने बुलेट फायर किया, बुलेट क्या है, कुछ इस तरह से गिरेगा यहाँ पे। चलो ये भी, इसका स्पीड इनिशियल वेलोसिटी आपको दे दिया गया, इतना वेलोसिटी था। बंदा जो बुलेट फायर किया ना वो इस इतने के साथ फायर किया था, हॉरिजॉन्टली, हॉरिजॉन्टली। मुझे रेंज निकालना है, आ जाओ, बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, देखो इसको सॉल्व करते हैं, आ जाओ। तो ये क्या है, ये v क्या है, यही this is initial speed, initial velocity, this is initial velocity in x direction which is equal to g h by two. यही इनिशियल स्पीड होगा एक्स डायरेक्शन में। बंदा बुलेट फायर कर रहा है, हॉरिजॉन्टल फायर कर रहा है वो, तो एक्स मैंने हॉरिजॉन्टल को एक्स ले रखा है, वर्टिकल को वाई ले रखा है, ये हॉरिजॉन्टली फायर किया उस बंदे ने। अगेन आप एक्सिस लेना चाहते हो, जो लेना है ले लो, कोई बाउंडेशन नहीं है। इसको आप एक्स ले लो, इसको आप वाई ले लो। अगेन किसी का मन है कि भाई इसको आप प्लस वाई ले लो, किसी का मन है इसको माइनस वाई लेने का, वो ले सकता है। इसको मैं प्लस एक्स ले लेता हूँ, प्लस एक्स एक्सिस, जिसका जो मन है वो ले सकता है। मैथ्स, मैथ्स एक्सिस भी आप जहां मान रहे हो उसकी फ्रीडम मैथ हमें देता है। मैथ पूरा फ्रीडम देता है कि आप कहीं भी एक्सिस ले लो, लेकिन जब एक्सिस लो तो उसको दो एंगल 90 पे लेना ना, बस ये काम आप कर लेना। जब डायरेक्शन लेते हो तो एक को अगर आपने पॉजिटिव मान रखा है तो दूसरे को निगेटिव मान लेना। मैथ्स ये कहता है, मैथ्स का कुछ कंस्ट्रेंट यही है। इसको एक्स माने हो तो अब 90 पे ही जाके वाई मानना ना, वाई को यहाँ जाकर के मत मान लेना, ठीक है। चलो आ जाओ, ये हो गया। You x मुझे मिल गया, जी एच बाई टू, ये तो दे दिया है, ये इसको मैंने equation of continuity, Bernoulli, approximation, तीन मेथड मैंने अप्लाई किए थे तब जाके मैं यहाँ तक पहुंचा हूं, यहाँ पहुंच गया। एक्सेलरेशन इन एक्स डायरेक्शन बताओ भाई, एक्स डायरेक्शन का एक्सेलरेशन कितना होगा, कोई बता सकता है? एक्सेलरेशन इन एक्स डायरेक्शन बताओ, बताओ एक्सेलरेशन इन एक्स डायरेक्शन कितना होगा? ये हॉरिजॉन्टल जब उस बंदे ने बुलेट फायर किया था तो इस डायरेक्शन में कितना एक्सेलरेशन लग रहा होगा, या फिर इस डायरेक्शन में कोई और है जो कि इसको फोर्स लगा रहा है? एक बार जब बुलेट फायर हो गया, बुलेट फायर होने के बाद क्या इस डायरेक्शन में कोई फोर्स लगाने वाला कोई बैठा हुआ है क्या यहाँ पे? हॉरिजॉन्टल जीरो, राइट, इस डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं होगा, ठीक है। अगेन मेरे पास एक जनरल फॉर्मूला है, जनरल फॉर्मूला कौन सा है? एस बराबर, यस राइट जानवी, एस बराबर U T plus half A T square. मैं इसको एक्स में यूज करने जा रहा हूं तो सब कुछ मैं एक्स यूज करूंगा। एक्स बराबर U X T plus half A X T square. यहां से इसका ए एक्स जीरो है क्या?
तो x बराबर कितना आ गया भाई? X बराबर you x into T आ गया, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ भाई, यहाँ से मैं you x की वैल्यू मैं दे दूं क्या, G H by two into T आया, ठीक है, यही x आया, ठीक है, और यही मेरा रेंज है ना, दिस इज द रेंज, यही आपका आंसर आ गया, दिस इज द रेंज, ये आपका आंसर है। प्रॉब्लम कहाँ हो रहा है? प्रॉब्लम मैं इस टी में फंस चुका हूँ। ये जो x बराबर under root G H by two आया, इसके साथ एक टी भी आ गया, एक्स्ट्रा टी आया हुआ है, ये मुझे फंसा दे रहा है। अब इस टी के लिए मैं क्या करूंगा, बाकी रेंज आपका आ चुका है, दिस इज आंसर, बट मैं इस टी में फंस चुका हूँ। इस टी को निकालने के लिए मैं अब y के शरण में जाऊंगा, मैं y से हेल्प लूंगा, भाई टी अब तुम निकाल के दो मुझे, तो मुझे टी y निकाल के देगा। चलो y के पास जाते हैं अब हम, आ जाओ। चलो initial velocity in y direction बताओ, initial velocity in y direction, जब बुलेट को मैंने हॉरिजॉन्टली फायर किया था तो y के पास कितना वेलोसिटी था, मैंने x में फायर किया था तो y के पास कुछ इसका y का वेलोसिटी होगा क्या, कुछ होगा, होना चाहिए क्या या नहीं होना चाहिए? बुलेट को मैंने हॉरिजॉन्टली फायर किया, वो x में मैंने फायर किया है, तो y में कोई वेलोसिटी भी होगा क्या y डायरेक्शन में? नहीं होगा, y डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं होगा, राइट, जीरो। ठीक है, चलो एक्सेलरेशन इन y डायरेक्शन बताओ भाई, एक्सेलरेशन इन y कितना हो जाएगा, ये g हो जाएगा ना, प्लस जी, प्लस जी या प्लस जी, ठीक है। अब ये वाला फॉर्मूला मैं यूज करूंगा, इसी ये जो फॉर्मूला है ना इसको मैं यूज करूंगा, राइट राइट, मैं इसको यूज करने जा रहा हूँ y के टर्म में, तो इसको मैं y बना दूंगा सब कुछ को मैं, y बराबर y बराबर u y t plus half a y t square. इसमें देखो यू वाई जीरो है ना, ये u y initial velocity in y direction zero था। चलो आ जाओ, अब मेरे पास y और y की वैल्यू कितनी है भाई, ये y कितना है बताना, y कितना है, व्हाट इज y, y का वैल्यू बताओ मुझे, y कितना है बताओ कोई भाई, व्हाट इज y बताओ कोई, y बताओ, y कितना है, हाइट एग्जैक्टली, तो हाइट कितना है, ये पानी जो गिर रहा था, ये पानी जो गिर रहा था ये एच बाई फोर से गिर रहा था, पानी एच बाई फोर से गिर रहा था, ठीक है, जो बच गया वो three H by four, exactly Anushka, three H by four, right right Anushka, right, three H by four, या right right Riya, right, three H by four. Y का वैल्यू मैं लिख दूं क्या, three H by four, three H by four half a y, a y की वैल्यू जी है, जी टी स्क्वायर। चलो यहां से आओ, यहां से टी की वैल्यू आ जाएगी Three h by two आया। ठीक है, चलो अब सिंपल है, सिंपल है, इस टी को लेकर के आओ और इसमें यहाँ पे पुट कर दो। आ जाओ भाई, आ जाओ। अब यहाँ से एक्स निकालते हैं ना, एक्स बराबर ये, इसको, इसको लेकर के मैं आ रहा हूँ यहाँ पे। एक्स पावर कितना है, under root g h by two into T था ना, चलो पुट करो वैल्यू भाई, g h by two into T की वैल्यू मैं पुट कर रहा हूँ three h by two g. ठीक है, तो यहाँ से एक्स की जो वैल्यू आ रही है ये आएगी three by two into h, this is the range, ये आपका रेंज है, ये आंसर है। चलो भाई कोई डाउट है तो पूछो, कहीं कोई डाउट है तो पूछो। ठीक है, बताओ, और किसी को कुछ डाउट रह गया है बताओ भाई। नो डाउट, ओके शीतल, और कोई है तो पूछो। हिमांशु गुड गुड गुड, कोई डाउट है? खुशी परी बताओ, सोनी, किरण, संगीता, कनिष्का बताओ, कोई डाउट है तो पूछो। हलीम, ख्याति, अनुष्का जो है पूछो, कुछ भी डाउट है। हिमांशी, जानवी, कुछ है नहीं, मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ, कैलकुलेशंस तो कर रहा हूँ, कॉन्सेप्ट तो कुछ है नहीं इसमें, क्या ही बताऊँ, सिर्फ कैलकुलेशंस तो है। ठीक है, ठीक है Juhi, okay good good good. Kiran ठीक है, चलो फिर क्लास ओवर, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। अ, ठीक है जानवी, गुड। हाँ शीतल ठीक है <laughs> ठीक है Sheetal, good night, good night guys, next class में भी good night, good night, thank you, thank you guys, thank you, thank you, thank you, good night, good night, good night, good night, thank you. Okay Janvi, मैं रिपीट कर देता हूँ, मैं रिपीट कर देता हूँ, मैं रिपीट कर देता हूँ, कोई इशू नहीं है। आ जाओ रिपीट कर लेते हैं, कौन बड़ा बात है। मैंने जा-, मैंने स्टार्ट में क्या करवाया था? Thank you, thank you Juhi.
हम्म देखो कौन कौन पूछ रही थी, कौन थी? जूही है, कौन है? ओके ओके ओके, कौन है ये जो पूछ रही थी अभी भाई, उसका नाम क्या है? मैं भूल ही जाता हूँ। जा, जानवी है क्या? ओके जानवी, ठीक है जानवी आ जाओ। ओके जानवी, ठीक है ठीक है ठीक है शीतल, देख लिया मैंने। हाँ तो जानवी देखो, शुरू में मैं कुछ मैंने बताया था कि बर्नौलीज का एप्लीकेशन हम लोग करने वाले थे। तो बर्नौलीज के एप्लीकेशन में पी बर्नौली क्या करता है, एक जगह का प्रेशर वेलोसिटी और हाइट को दूसरे प्रेशर वेलोसिटी और हाइट से रिलेट करता था। बर्नौली का यही काम था भाई, बर्नौली का जो इक्वेशन आया था वो यही तो आया था, एक जगह का प्रेशर दूसरे जगह का दूसरे जगह का प्रेशर, एक जगह का रो जी एच वन और दूसरे जगह का रो जी एच टू, एक जगह का half rho V one square और एक जगह का half rho V two square, इन दोनों को रिलेट करता था बर्नौली का इक्वेशन। तो ये एक्चुअली में कांस्टेंट होता है। अगर यहाँ का यहाँ का अगर आपको पूरा P one V one H one पता है, यहाँ का P two V two H two पता है, तो आप दोनों को रिलेट कर लोगे और दोनों की वैल्यू बराबर आएगी। यहाँ भी आप निकालने जाओगे पी वन we one और एच वन का पी वी और एच का रिलेशन निकालोगे इस पॉइंट पे जाके, इस एरिया को कंसीडर करके, तो उसको भी जब आप बर्नौली में फिट करोगे ना तो वो भी एक कांस्टेंट आएगा, ये तीनों बराबर आएगा, ये चौथा वाला भी बराबर आएगा, ये पांचवा वाला भी बराबर आएगा। तो बर्नौली का जो इक्वेशन था ना वो यहीं से तो आता था, P plus rho g H plus half rho V square. ये आप कहीं भी चले जाओगे ना, ये इस फ्लो में आप कहीं भी ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा। हाँ ठीक है संगीता, मैं बता देता हूँ, मैं बता देता हूँ। ये जो है ना ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। लास्ट वाला न्यूमेरिकल आप पूछ रहे हो ना, न्यूमेरिकल कैसे हुआ था, वो न्यूमेरिकल ना संगीता, मैं बता दूँगा, अभी मैं बता देता हूँ। ओके ठीक है, तो ये कांस्टेंट होता है, इसमें आप कुछ भी करोगे ना, एक जगह का किसी भी एक एरिया को कंसीडर कर लो, वहाँ का प्रेशर निकाल लो, वहाँ का रो जी एच निकाल लो, वहाँ का हाफ रो वी स्क्वायर निकालो, ये जो है ना हमेशा कांस्टेंट होगा। अब आप इसके साथ, इस इक्वेशन के साथ आप कहीं भी चले जाओगे, पूरे उस पाइप में, पूरे पाइप में आप कहीं चले जाओ, उसका ये जो वैल्यू होगा ना, जो इस तरह का जो सम आएगा, जो बर्नौली का जो सम आने वाला है, वो एक फिक्स वैल्यू आएगा। कहीं भी आप एक जगह पे निकाल लो इसको, कहीं भी पूरे पाइप में कहीं भी आप एक जगह पे निकाल लो, सेम सेम क्वांटिटी आप कहीं भी आगे बढ़ते जाओगे, कहीं भी पीछे जाओगे, उसको सेम ही आना है। कि ए वन we one जो होता था, ए वन we one बराबर ए टू we to बराबर ए थ्री we three, ये A N V N, A N V N, कहीं भी चले जाओ, इससे क्या आता था कि एरिया और वेलोसिटी का जो प्रोडक्ट होगा वो एक कांस्टेंट होगा। इसे ही प्रूव होता ना इक्वेशन कि कोई भी एरिया आप कंसीडर कर लो और कोई एक वेलोसिटी एक जगह पे आप निकाल लो, कहीं भी एक जगह पे निकाल लो, अब आप उस पाइप में कहीं चले जाओ, आगे पीछे जहाँ जाना है जाओ, एरिया और वेलोसिटी का प्रोडक्ट हमेशा कांस्टेंट होगा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो अलग हो जाए, वो डेफिनेटली कांस्टेंट होगा, एरिया और एरिया और वेलोसिटी का जो प्रोडक्ट होगा। ये बर्नौली का ये इक्वेशन यही बता रहा था। तो बर्नौली में ये तीन टर्म को जब आप जोड़ लोगे, कहीं भी एक जगह, किसी भी एक जगह पे जब आप जोड़ोगे ना इन तीनों को, प्रेशर, रो जी एच और हाफ रो वी स्क्वायर, एक जगह का आप फाइंड आउट कर लो, सिर्फ एक जगह का आप फाइंड आउट कर लो। मान लो यहाँ आपने फाइंड आउट कर लिया, अब बाकी का आगे और पीछे उस पाइप में कहीं भी आगे चले जाओ, उस पाइप में कहीं भी पीछे चले जाओ, इन तीनों का सम तो बराबर ही आएगा, डेफिनेटली आएगा।
ठीक है, यही बता रहा था। इसके बाद मैंने आपको एप्लीकेशन करना सिखाया। एप्लीकेशन में मैंने बताया कि एक जार है, जार पे इसका टॉप सरफेस ओपन है, मैंने नीचे नोजल बना दिया। नोजल की जो वेलोसिटी होती है ना, आउटफ्लो, इस आउटफ्लो को मैं इफ्लक्स बोलता हूँ। जो पानी बाहर निकल रहा होता है, जो फ्लूइड बाहर निकल रहा है, इसे मैं इफ्लक्स बोलता हूँ, efflux, E double F L U X. और मुझे इसी की स्पीड निकालनी थी with the help of Bernoulli's equation. Bernoulli equation की हेल्प से, इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी की हेल्प से मुझे इसका इक्वेशन, इसका मुझे स्पीड निकालना था, स्पीड ऑफ इफ्लक्स। और इसके लिए अगेन आप, मैंने बर्नौली इक्वेशन कर, यूज करने के लिए आप रेफरेंस यूज करते हो। रेफरेंस को मैंने बताया भाई आपको जहां मानना है, जो मानना है वो मान लो। रेफरेंस के लिए मैंने आपको बताया, ये मैंने समझाया है रेफरेंस को, कोई डाउट मत रखना रेफरेंस में। अगर आप रेफरेंस ये येलो वाला ले रहे हो, येलो लाइट अगर इस लाइन को ले रहे हो, तब भी आपको जरूरत पड़ेगी H one minus H two की, वो एच ही आएगा। अगर आप ग्रीन वाला ले रहे हो तब भी आपको H one minus H two की जरूरत पड़ेगी और वो एच ही आएगा। अगर आप ये रेड वाला जो है इसको अगर आप ले रहे हो तो अगेन आपको H one minus H two की जरूरत पड़ेगी, वो एच ही आएगा। तो रेफरेंस आपको जहां मानना है वहां मान लो। रेफरेंस इसके बीच में भी मानोगे ना, बीच में भी, तब भी आंसर वही आएगा। ओके अनुष्का, मैं कर देता हूँ, तब भी आपका आंसर यही आएगा। ठीक है, चलो इसके बाद, इसके बाद मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी अप्लाई किया और यहाँ अप्लाई किया। मैंने इस एंड पे और इस एंड पे इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी अप्लाई किया। फिर मैंने इस एंड पे और इस एंड पे बर्नौली अप्लाई कर दिया। और एक तो एग्जैक्ट आया इक्वेशन मेरा, एक इक्वेशन मेरा एग्जैक्ट आया था और फिर एक मेरा क्या आया, अप्रोक्सीमेटेड आया। तो अप्रोक्सीमेटेड को लेकर के मैं चला गया, अप्रोक्सीमेटेड को जो है टोरिसेली ने पकड़ा। ये मेरा एग्जैक्ट इक्वेशन है ना, ये मेरा एग्जैक्ट है, एब्सोल्युटली, ये एब्सोल्यूट वैल्यू है। जो velocity of speed of efflux आएगा ना, वो इससे निकालोगे तो ये एब्सोल्यूट आएगा, एकदम एग्जैक्ट आता है। लेकिन हम थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट अप्रोक्सीमेशन कर देते हैं कि भाई उसका एरिया तो बड़ा है ही, जो नोजल है उसको छोटा एरिया आ रहा है, तो मैं उसको नेग्लेक्ट कर दे रहा हूँ, या नेग्लेक्ट कर दे रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे आ गया। ठीक है, तो मैंने क्या किया, ये देखो, ये जो था ये एग्जैक्ट वाला है, ये कौन वाला है, ये एग्जैक्ट वाला है। ठीक है, ये एग्जैक्ट वाला है, ये एग्जैक्ट वाला है। ओके जानवी, थैंक यू. आ जाओ, ये एग्जैक्ट वाला है, ये एग्जैक्ट है ना, E X A C T, ये एग्जैक्ट है। एग्जैक्ट को मैं लेकर के आया, ठीक है, मैंने एग्जैक्ट को लेकर के आया। टॉरिसेली का ध्यान इस पे गया, टॉरिसेली, टॉरिसेली का ध्यान इस पे गया कि भाई A two by A one जो है ना, ये एक छोटा क्वांटिटी है, इसको टॉरिसेली ने पकड़ लिया। ये ए वन जो था, ये ए वन बहुत बड़ा है, ए टू बहुत छोटा है, तो A two by A one जब आप करो, करने जाओगे ना, तो एक बहुत छोटी क्वांटिटी आएगी। वो छोटी क्वांटिटी आता था तो टॉरिसेली ने बोला कि भाई इसको नेग्लेक्ट कर दो, A two by A one को नेग्लेक्ट कर दो। नेग्लेक्ट करने का दूसरा बड़ा राज, बड़ा रीजन है कि ये भी था, मैंने आपको समझाया, इसका एक बड़ा रीजन ये भी है कि A two by A one को तो छोटा है ही, ये A two by A one तो एक स्मॉल क्वांटिटी है ही, इसको अगर मान लो ये point zero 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 seven अगर इसको आप मान लेते हो, मुझे और इस इक्वेशन में मुझे इसका स्क्वायर भी करना है तो अगर आप इसका स्क्वायर करने जाते हो तो ये तो और भी छोटा हो जा रहा है, ये और भी छोटा हो जा रहा है, zero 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 four nine, ये तो और भी छोटा हो रहा है। अब तो एक के कंपैरिजन में, एक के कंपैरिजन में तो यही वाला छोटा था, अब ये तो एक के कंपैरिजन में और भी छोटा हो गया, तो मैं इस पूरे टर्म को नेग्लेक्ट कर दिया। टोरिसेली ने क्या किया, टोरिसेली ने इसको नेग्लेक्ट कर दिया। नेग्लेक्ट करने के बाद जो वेलोसिटी आया वो मेरा under root two G H आ गया, ठीक है, ये वेलोसिटी आया। टोरिसेली का ध्यान, टोरिसेली मैकेनिक्स भी अच्छे से पढ़ रखा होगा, उसको पता होगा कि ये वेलोसिटी जो है ना वो बिल्कुल मैच कर रहा है, एक फ्रीली फॉलिंग पार्टिकल के जैसा मैच कर रहा है इसका वेलोसिटी। जो नोजल, ये जो बीकर था मेरा, बीकर का जो नोजल से जो पानी का स्पीड निकल रहा है, इसका स्पीड यहाँ पे अगर कोई एक पार्टिकल रखा होगा जो फ्रीली फॉलिंग गिर रहा है और ये जो पानी गिर रहा है, दोनों सेम जैसा बिहेव करता है। तो इसी थ्योरी को टोरिसेली थ्योरम बोला गया। टोरिसेली ने इसको पकड़ लिया, वो ये तो वेलोसिटी सेम आ रहा है जो एक फ्रीली फॉलिंग पार्टिकल का वेलोसिटी आता है, ठीक है। ये स्पीड ऑफ इफ्लक्स, ये जो स्पीड ऑफ इफ्लक्स है, speed of efflux is same as as speed of particle, as speed of a particle, particle falling freely. ये पार्टिकल अगर कोई फ्रीली फॉलिंग पार्टिकल होगा ना, उसका स्पीड सेम ही होता है freely, descended height h, falling freely descended, descended height h, h height को वो डिसेंड कर चुका है एच, ठीक है। तो टोरिसेली ने इसको पकड़ लिया, वो मैं आपको अब, अब आप उसको भी आप देख सकते हो कि भाई वेलोसिटी ये यहाँ से फ्री फॉल का मैंने बता भी दिया भाई, इसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो होगी, इसका फाइनल वेलोसिटी मुझे निकालना है तब जब ये एच हाइट डिसेंड कर चुका है, एच हाइट वो डिसेंड कर चुका है, यहाँ जीरो से गिरना शुरू किया और गिरते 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 वो एच हाइट पे चला आया। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि मुझे एच का ये इस हाइट पे आकर के एच जब वो गिर चुका है तो मुझे वेलोसिटी बताओ। तो आपने ये equation of equation, equation of motion use कर लिया। इक्वेशन ऑफ मोशन ही किसके लिए होता है, ये स्ट्रेट लाइन का होता है, मोशन इन स्ट्रेट लाइन होता है ना, ये स्ट्रेट लाइन। मैं इसको वाई में यूज कर रहा हूँ, ये एक जनरल इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन है ये एक जनरल इक्वेशन है, जनरलाइज। मैं इसको वाई में यूज कर रहा हूँ तो जहां जहां वी है वहां मैंने वी वाई कर दिया, जहां यू है उसको यू वाई कर दिया, जहां ए है वहां ए वाई कर दिया, जहां एस था उसको मैंने वाई कर दिया। तो इससे निकालोगे तो ये सेम कर रहा, मैच कर रहा था भाई उसके साथ, ठीक है। इस तरह से टोरिसेली ने पकड़ लिया भाई कि ये तो सेम है, तो उसने अपना थ्योरम दे दिया, बोला कि भाई मैंने इसको पहचाना है तो ये मेरे थ्योरम मेरे नाम से जाना जाएगा, तो टोरिसेली के नाम से जाना जाता है।
चलो, इसके बाद एक जो क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन था, ये बढ़िया क्वेश्चन है ना, बेहतरीन क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है। इसको घर पे जाकर के दो बार, चार बार, छह बार, आठ बार, दस बार रिवाइज करो ये क्वेश्चन। पूरा प्रोजेक्टाइल का सवाल आप कोई भी सवाल हो ना, आप इसे सॉल्व कर सकते हो। इंक्लाइन प्लेन पे सवाल आएगा, वो भी आप सॉल्व कर लोगे। बस आपको इसके बाद एक्सिस तोड़ना आना चाहिए। एक्सिस को आपको सही से अज्यूम कर लोगे तो आप इंक्लाइन प्लेन का भी सवाल इस मेथड से सॉल्व कर लोगे। अगर आप एक्सिस तोड़ना जान जाओगे तो मैथमेटिक्स का यूज़ करके। इसमें क्या किया गया था देखो, अच्छे से देखो, आ जाओ फिर से। यहाँ ये पार्टिकल था, इस पार्टिकल के पास एक इनिशियल वेलोसिटी v है, यू एक्स में मान लेता हूँ, यू एक्स इसकी इनिशियल वेलोसिटी है। तो इसके पास जब इनिशियली जब मैं बुलेट फायर करूँगा ना, तो भाई इस डायरेक्शन में मैंने फायर किया ना, ये मेरा डायरेक्शन है। मैंने अगर पूरा वेलोसिटी इधर दिया है, उसके पास वाई में वेलोसिटी कहाँ आएगा, शुरुआत में तो नहीं आएगा, लेकिन जैसे जैसे ही आगे बढ़ेगा वैसे वैसे उसके पास एक वाई में वेलोसिटी आती जाएगी। ठीक है, ये देखो यहाँ पे हिट करेगा और मुझे, मैं आपसे यहाँ का रेंज पूछ रहा हूँ। जैसे यहाँ पे इसके पास वेलोसिटी नहीं रही, वाई में यहाँ पे टॉप पॉइंट पे जैसे ही मैंने बुलेट फायर किया वहाँ पे इसकी वेलोसिटी नहीं रहेगी, लेकिन अगर ये यहाँ पहुँच गया ना तो इसके पास एक ये वेलोसिटी है, इसका दो कंपोनेंट, एक यहाँ पे we x टूटेगा और यहाँ पे वी वाई टूटेगा। अब इसके पास वाई की वेलोसिटी आ गई, अब इसके पास आ गई वेलोसिटी, लेकिन जब ये यहाँ से रिलीज़ हुआ था ना तो इसके पास वाई में कोई वेलोसिटी नहीं रहेगा, तो initial velocity in Y direction जो है ना वो ज़ीरो होगा। जैसे ही आगे बढ़ेगा ना, अब इसके पास एक इधर डायरेक्शन में, तो अब इसका दो कंपोनेंट, एक एक्स और एक वाई। जैसे ही यहाँ पहुंचेगा ना, अब इसके पास दो कंपोनेंट, एक ये और एक ये। जैसे ही ये यहाँ पहुंचेगा, अब दो कंपोनेंट, एक ये और एक ये। यहाँ पहुंचेगा तो दो कंपोनेंट, एक ये और एक ये। बट यहाँ पे जब बुलेट को फायर किया गया होगा तब इसके पास वाई में कोई वेलोसिटी नहीं होगा, कोई वेलोसिटी वाई में नहीं होगा, डेफिनेटली नहीं होगा। तो यू वाई ज़ीरो हो गया। You x के वैल्यू में, you x की वैल्यू अभी इस सवाल को मैंने उठाया था उस नोजल से ही उठा लिया था, तो इसको मुझे पता है इसका स्पीड जो होता है वो टू जी एच होता है, और एच की वैल्यू जो होती है वो उस क्वेश्चन में, पर्टिकुलर क्वेश्चन में two G H by four दे रखा था। इसको अल्टीमेटली तोड़ कर जब मैंने निकाला तो ये जी एच बाई टू आ गया। ये वेलोसिटी, इस वेलोसिटी से मैंने बुलेट को फायर किया, इसको मैंने एक नया क्वेश्चन बना दिया। एक्चुअली इस स्पीड से पानी निकल रहा था, इस स्पीड से पानी निकल रहा था, उस बीकर का जो पानी था ना वो इस स्पीड से निकला। मैंने उसको भूल गया, मैं वहाँ पे पानी वानी निकाल लिया और उसको हटा दिया। मैंने कहा कि चलो बुलेट फायर कर लेते हैं, क्योंकि आसान पड़ता है, प्रोजेक्टाइल आप लोग पढ़ के आओगे तो इसको समझना आसान है, इसलिए मैंने इसको बुलेट का एक सवाल बना दिया। यहाँ से बुलेट फायर किया गया, यहाँ से फायर करते करते यहाँ पे गिरा होगा, ठीक है, यू वाई ज़ीरो आ गया। एक यू एक्स मुझे पता चल गया, ए एक्स, ए एक्स कितना है, ए एक्स मेरा ज़ीरो होता है। एक्स डायरेक्शन में अगर कोई पार्टिकल मूव कर रहा होता है तो देखो एक्स डायरेक्शन में इसके पास कोई एक्सेलरेशन नहीं है, कोई एक्सेलरेशन एक्स में नहीं, वाई में है। तो ये अपना वेलोसिटी को ना जो पाँच मीटर पर सेकंड से अगर ये मूव किया ना, तो अब इसका एक्स वेलोसिटी कभी भी पाँच से चार नहीं होगा पूरा ज़िंदगी।
जब तक इसकी ज़िंदगी रहेगी ना, तब तक ये पाँच से चार अब नहीं करेगा ये। पाँच से चला, ग्रेविटी इसको नीचे पुल करेगा तो वो ग्रेविटी की इज़्ज़त रखेगा। भाई ग्रेविटी है, न्यूटन खोजा था, इतना बड़ा अर्थ है तो बोलेगा ठीक है, हम तुम्हारा इज़्ज़त तो रखेंगे, थोड़ा सा नीचे तो हम आएँगे, लेकिन पाँच तो हम अपना मेंटेन रखेंगे। तो फिर ये पाँच से आगे जाएगा। ग्रेविटी बोलेगा नहीं, तुम अब फिर भी नीचे आओ, तो वो और नीचे जाएगा, लेकिन इसका जो पाँच जो हॉरिजॉन्टल वाला था वो पाँच कभी नहीं कम होगा, कभी नहीं, पूरा लाइफ टाइम। तो फिर ये पाँच से आगे भागेगा, ग्रेविटी फिर बोलेगा कि मैं तू नीचे आओ, तू नीचे जाएगा, लेकिन पाँच तो छोड़ने वाला नहीं है अपना, फिर पाँच से आगे जाएगा, ग्रेविटी भी उसको नहीं छोड़ रहा है, पाँच भी नहीं छोड़ रहा है। तो ये ऐसे ऐसे करते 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 जो है ना, ये एक प्रोजेक्टाइल बनता है। ये इसका प्रोजेक्टाइल बनाने का तरीका है, समझ में आया? तो अल्टीमेटली एक प्रोजेक्टाइल बनता है। इसका पाँच से अगर इसने शुरू किया ना, मैंने बुलेट को अगर पाँच से फायर किया तो अब ये पाँच से चार कभी नहीं होगा, कभी नहीं होगा हॉरिजॉन्टल में, क्योंकि कोई फोर्सेस पे नहीं लग रहा है। पाँच से चार क्यों होगा, पाँच से छह क्यों हो जाएगा? समझ रहे हो? पाँच से चार या पाँच से छह हो जाना क्यों? जब तक इसके पास एक्सेलरेशन नहीं है, कोई फोर्स इस पर नहीं लग रहा है, तब न्यूटन का न्यूटन का पहला नियम क्या था? फ़र्स्ट लॉ, कि कोई पार्टिकल रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगा, मोशन में है तो मोशन में रहेगा, unless until it is compelled by an external force. तो भाई ये पाँच से तो जा रहा था बंदा, अब इसको आप हॉरिजॉन्टल में कोई फोर्स लगा भी नहीं रहे हो, तो पाँच से चार क्यों हो जाएगा या पाँच से छह क्यों हो जाएगा? या राइट। तो अब ये पाँच से चलना शुरू किया, ग्रेविटी बोला कि तुम नीचे आओ, तो भाई ग्रेविटी का इज़्ज़त है, थोड़ा नीचे आएगा, लेकिन पाँच तो ये अपना मेंटेन रखेगा हॉरिजॉन्टल में, एवरीवेयर एनी टाइम। फिर ये पाँच से गया, फिर नीचे आया, फिर पाँच से गया, फिर नीचे आया, फिर पाँच से गया, फिर नीचे आया, ठीक है, ये होता रहेगा। ओके, तो ये पाँच से इधर जाएगा, नीचे आएगा, करते करते ये प्रोजेक्टाइल बनता है, एक प्रोजेक्टाइल बनता है। अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या था? तो मेरे पास जनरल इक्वेशन क्या है, मेरे पास जनरल इक्वेशन जो है ना, generalise equation, motion in a straight line का जनरलाइज इक्वेशन है मेरे पास, एस बराबर U T plus half A T square. ये एक जनरल इक्वेशन है मेरे पास, जनरल, कहीं भी आप अप्लाई कर लो मोशन इन अ प्लेन। इसको आप अप्लाई, एक्स ज़ीरो था, you x मिल गया तो आप एक्स निकाल लो, एक्स बराबर U X T plus half A T square, half A X into T square. यहाँ से एक्स ज़ीरो था, यहाँ से एक्स बराबर आ गया you x into T, इस you x की वैल्यू मुझे पता है जी एच बाई टू, एक टर्म आ गया टी, यही आपका आंसर है, ये तो आंसर आ गया। मैं इस टी में फंस गया जाकर के, जिसमें टी का मैं क्या करूँ, ठीक है, इस टी ने मुझे फंसा दिया, यही रेंज होता है, दिस इज द रेंज, ये आंसर आ गया। बट ये टी में आप फंस गया, टी के हेल्प के लिए आप चले जाओ वाई के पास, वाई आपको टी दे देगा, आ जाओ। यू वाई आपको पता है, ए वाई जो है ना उसको जी मान लो आप, प्लस जी, प्लस जी अगर मैं मान रहा हूँ तो आप समझ जाना कि मैंने, मेरा जो साइन कन्वेंशन है वो नीचे वाला प्लस जी है, पॉजिटिव है, प्लस वाई। अगर मैंने एक्सेलरेशन इन वाई डायरेक्शन को मैंने प्लस जी मान लिया तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि ये मेरा पॉजिटिव वाई है, ठीक है, और ये ऊपर मेरा निगेटिव वाई है।
इसको उल्टा भी कर लेना, आंसर सेम आएगा, हो ही नहीं सकता कि आंसर गलत आ जाए, इम्पॉसिबल। चलो ये यू आई आ गया, ये ए वाई आ गया, अब मैं वाई निकाल लूंगा, वाई बराबर U Y T plus half A Y T square. यहाँ पे यू वाई जीरो है तो वाई बराबर आ गया हाफ जी टी स्क्वायर, यहाँ से टी की वैल्यू आ गई under root two Y by G, और वाई की वैल्यू जो है ना वो ये, ये वाई है, ये पूरा वाई, ये वाई था, this is equal to three H by four, इसका वैल्यू पुट कर दो, two into three H by four into G, three H by four G, ठीक है। ये कितना आ गया भाई, ये आ गया three H by two G. अब इसको पुट कर दो, इस टाइम को निकाल कर यहाँ पुट कर दो, अब क्या आ जाएगा, एक्स बराबर, एक्स बराबर आ गया G H by two into time का वैल्यू है three H by two G, ठीक है। इसको कट्टम कुट्टी करोगे तो ये आ जाएगा आपका under root three by two H, H बाहर रहेगा ना, एच स्क्वायर रूट में नहीं, एच बाहर है, ठीक है। अगर किसी का मन करे यहाँ पे निगेटिव लेने का, वो भी देख लो करके भाई, कौन बड़ा बात है। किसी का मन है नीचे निगेटिव लेने का तो नीचे निगेटिव ले लो, आ जाओ, नीचे मैं निगेटिव ले लेता हूँ और ऊपर मैं पॉजिटिव ले लेता हूँ। चलो अब सॉल्व करो, y बराबर क्या आ रहा है, आओ, y बराबर आएगा U Y T plus half A Y T square, ठीक है। तो y, ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा ओरिजिन था ना, ये था ना, ये था ना, तो आप नीचे जा रहे हो ना, यानी आपका डिस्प्लेसमेंट भी निगेटिव होगा ना। अगर आप नीचे जा रहे हो, यहाँ से आप नीचे डिसेंड हो रहे हो, तो ये जो y आएगा ये निगेटिव के साथ आएगा, और जो एक्सेलरेशन आएगा वो भी निगेटिव के साथ आएगा। तो यहाँ से ये minus three H by four आ गया, ये जीरो था, बचा क्या, half minus G T square, ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। यहाँ से भी अल्टीमेटली टी को वही आना था जो आया है, that is three H by two G, same आया है टी, देखो तो ये टी और ये टी सेम आया ना, अब माइनस प्लस किधर भी मान लो कोई फर्क नहीं पड़ता है। The beauty of mathematics, maths इतना खूबसूरत है, और मैथ्स और फिजिक्स जब मिल जाता है तब तो भाई कहना ही नहीं है, डेडली कॉम्बो। फिर इसके बाद कुछ इतना इंटरेस्टिंग हो जाता है, मैथ्स फिजिक्स जोड़ोगे तो बहुत इंटरेस्टिंग है भाई। ऐसे जगल करते रहो, जगल करते रहो, जगल करते करते आप भी सीख जाओगे, कोई बड़ा बात नहीं है। जैसे मैंने बोला कि भाई निगेटिव लेना है तो निगेटिव लो ना भाई, ये सब जाके खुद से करो ना, हर चीज मैं कर दूंगा तो फिर तो आपको फायदा नहीं होगा, यकीन मानो। जब मैंने बोला कि नीचे निगेटिव, मैंने पॉजिटिव लिया, आप घर पे जाके निगेटिव लेके सॉल्व करो, देखो आता है कि नहीं आता है। आएगा नहीं, कैसे आएगा, ये तो मैथ्स फेल कर जाएगा, अगर ये नहीं आया तो, तो मैथ्स फेल कर जाएगा भाई। क्लियर? चलो ठीक है, सब कुछ क्लियर हो गया।
बताओ भाई, अनुष्का अनुष्का पूछ रही थी। ओके शीतल। ठीक है, चलो बहुत टाइम हो गया मेरा नेक्स्ट क्लास है अभी। ठीक है, चलो bye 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 guys bye.